Are you ready? Yes और नो? यस, रेडी हो गए तो आर टाइप कीजिएगा। तो अब आपकी ओपन कीजिएगा चार्ट बुक, अब आपकी ओपन कीजिएगा chart book, and and very good. Chart book में पहला चार्ट ओपन कीजिएगा। अगर मैंने तो दिया है, पर अगर आप ड्रॉ करोगे तो आपका लेवल ही अलग हो जाएगा बॉस, आपका लेवल ही अलग हो जाएगा। आपको इतना परफेक्टली ये प्रोसीजर समझ में आएगा ना कि नींद में भी आपको पूछा गया तो आपको बिल्कुल याद आएगा। इसलिए आप एक प्रॉपर दो पेजेस लेके ड्रॉ करके जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, ओके, ये शुरू होता है आपके सामने रिफंड का पहला चार्ट जो हमें कंप्लीट प्रोसीजर बताता है, और इसी प्रोसीजर को हम आगे थ्योरी में पढ़ेंगे, पर ये कंप्लीट प्रोसीजर आपको समझना जरूरी है। तो यहाँ पे इसको मैं हमारे डिस्कशन के लिए नाम दूंगा प्रोसीजर वन या general procedure for claiming the refund. हमारे डिस्कशन के लिए, ओके, ये एग्जाम के लिए नहीं, हमारे डिस्कशन के लिए नाम दूंगा ओके जनरल प्रोसीजर या प्रोसीजर वन। चलिए ओके भाई, जब भी किसी को इतनी सारी सिचुएशन हमने, मैंने पढ़ाई, इतनी सारी सिचुएशन मैंने पढ़ाई, ओके, वो भाई एक्सपोर्ट की हो, आईटीसी के रिफंड हो, डीम एक्सपोर्ट हो, refund of okay e cash ledger हो, वाउचर हो, उसके बाद में रॉन्गली कलेक्ट पेमेंट किया हो, रिफंड टू टूरिस्ट हो, ये हर सिचुएशन लर्न हो जाएगी, डोंट वरी। ये चार्ट में मैं इतना इतना घिसूंगा ना आपको, इतना चर्निंग होगा ना हमारा कि ये हर सिचुएशन आपको बहुत अच्छे से ओके याद हो जाएगी, डोंट वरी। ओके, तुम्हारे साथ मैं भी याद कर लूंगा अच्छे से सारी सिचुएशन, ठीक है। तो पहले जनरल प्रोसीजर क्या है भाई, मेरे पास क्लाइंट आ गया, बैठा है सामने, और वो रिफंड क्लेम करना चाहता है। वो इतनी सिचुएशंस मैंने बताई रिफंड क्लेम करने की, उसमें से कोई सिचुएशन में आ रहा है तो वो यहाँ पे प्रोसीजर कैसी होगी। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप आते हैं। पहला, ये बंदा, ये अप्लीकेंट है, ओके, अब अप्लीकेंट को, वो तो लेमैन है, उसके बिहाफ पे हमको ही करना पड़ेगा सब कुछ है, ओके, इतना हम मेहनत कर रहे हैं सुबह से लेकर शाम तक, किस लिए कर रहे हैं, ओके, यहाँ पे तो उसका हम रिफंड कैसे क्लेम करेंगे, समझ लो अप्लीकेंट है, अप्लीकेंट है, स्टेप्स मैंने दिए, ओके, ये चार्ट पढ़ते वक्त ओके ये स्टेप्स जरूर देखना और वो सिक्वेंस में देखना, तो बड़ा मजा आएगा आपको। तो चलिए यहाँ पे ओके, सबसे पहले तो ये जो कस्टमर है ये या इसके बिहाफ पे हम इसका रिफंड एप्लीकेशन फाइल करेंगे। जनरल प्रोसीजर में आपका रिफंड एप्लीकेशन जाएगा कौन से फॉर्म में, R F D zero one, okay, R F D zero one ये फॉर्म में जाएगा। ये R F D zero one file करते वक्त आपको तीन बातों का ध्यान रखना है। भाई कौन से तीन बातों का ध्यान रखना है, ओके, वन टू एंड थ्री, ये तीन बातों का ध्यान आपको R F D zero one file करते वक्त रखना है। कौन सा? अटैचमेंट ऑफ डॉक्यूमेंट। मैं आपको हर केस में किस टाइप के डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है ये बताऊंगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देखिएगा, ओके, जैसे ये चार्ट में, चार्ट के सेकंड पेज अगर आप देखते हो तो अगर एक्सपोर्ट होगा तो आ-, सबसे आखिरी वाला कॉलम डॉक्यूमेंट्स वाला है। ओके, कि हर सिचुएशन में आपको अपने एप्लीकेशन के साथ किस टाइप के डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ओके, तो ही उसको रिफंड मिलेगा, अदरवाइज रिफंड कैसे मिलेगा? तो ये जो है मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वापस आता हूँ हमारे डिस्कशन पे कि आपको किस टाइप के डॉक्यूमेंट्स अटैच करना है। Refer regular notes, regular notes मतलब ये चार्ट भी रेफर किया तो चलेगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स का आखिरी वाला कॉलम, हर, हर सिचुएशन का आखिरी वाला कॉलम हम देखेंगे, तो वो डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है आपके एप्लीकेशन के साथ। टाइम लिमिट, ओके, रिफंड की टाइम लिमिट होगी ये, जब एप्लीकेशन आप फाइल करोगे तो ये देख लेना कि ये एप्लीकेशन दो साल के अंदर जा रहा है फ्रॉम रिलेवेंट डेट। सबकी अप अपनी रिलेवेंट डेट्स है, अलग-अलग सिचुएशन की अलग-अलग रिलेवेंट डेट है। Come on come on, are you ready? सुन रहे हो ना मुझे? ओके बोलिए, सुन रहे हो ना मुझे? हाँ, ये हुई ना बात। तो सब, सब सिचुएशन की अपनी अलग-अलग रिलेवेंट डेट है। बस आप फाइल करते वक्त अगर एज अ कंसल्टेंट ये देख लेना कि ये दो साल के अंदर आ रहा है application from the relevant date. अगर दो साल खत्म हो चुके तो अब वो टाइम बार्ड हो गया। एग्जाम्पल के तौर पे अगर कोई ओके एटीन नाइनटीन का ओके किसी ने टैक्स एक्सेस दे दिया होगा और वो आज मेरे पास आ रहा है कि सर एटीन नाइनटीन में मैंने टैक्स एक्सेस दे दिया, अभी पता चला हमें, तो क्या तब का कोई हमें रिफंड मिल सकता है? बिल्कुल नहीं, आपको तब का कोई भी रिफंड नहीं मिल सकता। ये हुई बात। उसके बाद में नेक्स्ट, ओके, अगर आईटीसी के रिफंड हो गए, बताओ, चलो बताओ आईटीसी के कौन सी दो केसेस से जहां रिफंड मिलते हैं? बोलो फटाफट, आईटीसी के कौन सी दो केसेस से जहां रिफंड मिलते हैं? Correct correct, zero rate supply और इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर। तो जीरो रेट सप्लाई और इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर जो है, ओके, ये दो केसेस है जहां आपको रिफंड मिलते हैं, ठीक है, जहां आपको रिफंड मिलते हैं। तो अगर आप ये एप्लीकेशन फाइल कर रहे हो आर एफ डी जीरो वन, तो जितने अमाउंट का आईटीसी का रिफंड क्लेम कर रहे हो उतना आपको इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर से कम कर देना पड़ेगा, मतलब डेबिट करना पड़ेगा। ओके, एप्लीकेशन फाइल करते वक्त ही आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर को वो अमाउंट डेबिट हो जाएगा। वो रिफंड बाद में मिलेगा नहीं मिलेगा बात की बात है, पर जैसे ही आप एप्लीकेशन फाइल करोगे, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे ही आप एप्लीकेशन फाइल करोगे उसी वक्त कॉमन पोर्टल जो है उतना अमाउंट आपके आईटीसी क्रेडिट लेजर को डेबिट कर देगा, मतलब उतना अमाउंट फ्रीज कर देगा, उतना अमाउंट आप अपने आईटीसी के लिए यूज नहीं कर पाओगे। ओके, तो चलो ये तीन बातें आपको ओके जब एप्लीकेशन फाइल करोगे तो ध्यान रखनी है, डॉक्यूमेंट्स प्रॉपरली अटैच करने हैं, दो साल के अंदर आपका एप्लीकेशन होना चाहिए, रिलेवेंट डेट से, कौन से रिलेवेंट डेट है हम पढ़ेंगे, हर केस में पढ़ेंगे। और थर्ड, ओके, वो जैसे आपने अगर आईटीसी के रिफंड हो गए तो जैसे आपने एप्लीकेशन दे दिया उतना अमाउंट फ्रीज कर दिया जाएगा। चलो तो स्टेप नंबर वन आपका रिफंड आर ई जी जीरो वन जा रहा है, ये रिफंड एप्लीकेशन आपने कॉमन पोर्टल पे दे दिया, ओके, ऑनलाइन फाइल कर दिया, मे बी सी जी एस टी का होगा, एस जी एस टी का होगा, आई जी एस टी का होगा, what ever it may be. Okay, आपने ऑनलाइन ये कॉमन पोर्टल पे रिफंड एप्लीकेशन फाइल कर दिया। स्टेप नंबर टू, जैसे ही आपने आर एफ डी जीरो वन दे दिया, ओके, वो जो है कॉमन पोर्टल आपको एक एआरएन नंबर दे देता है। भाई ये एआरएन नंबर क्या है? आप फाइनल लेवल पे हो भाई। ओके, एआरएन मतलब एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। चलो लिख लो, अगर आपका ध्यान नहीं होगा तो लिख लो। एआरएन मतलब एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर। तो वो कॉमन पोर्टल आपका एआरएन जनरेट कर देगा और आपको बता देगा ए अब ओके कि भाई चलो आपका हमको आ गया है, आपका ये रेफरेंस नंबर है। अब आगे क्या होगा? ओके, तो अब कॉमन पोर्टल क्या होगा? कॉमन पोर्टल कोई ऑफिसर को असाइन करेगा। कम ऑन यार, कॉमन पोर्टल कोई ऑफिसर को असाइन करेगा। Assignment of jurisdictional officer for administration of refund. May be central, आपकी केस सेंट्रल ऑफिसर के पास जा सकती है या स्टेट ऑफिसर के पास जा सकती है, और क्रॉस एम्पावरमेंट है। ओके, तो इन शॉर्ट वो कॉमन पोर्टल डिसाइड करेगा आपकी अमाउंट को देख के कि भाई ये केस सेंट्रल को देखना है या स्टेट को। अब मैं आपको एक बात बता दूं, आपके रिफंड दोनों के CGST plus SGST, come on I need your attention, आपके रिफंड दोनों के सीजीएसटी और एसजीएसटी, पर ये दोनों डिपार्टमेंट को केस नहीं जाएगी। भाई सीजीएसटी का रिफंड सेंट्रल हैंडल करेगा और एसजीएसटी का रिफंड स्टेट हैंडल करेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। ओके, क्रॉस एम्पावरमेंट है, मतलब क्या, आ, आपकी केस जो है आइदर सेंट्रल के पास जाएगी तो सेंट्रल के पास पूरी पावर है कि वो सीजीएसटी का भी रिफंड दे सके और एसजीएसटी दोनों का रिफंड दे सके, या एसजीएसटी अगर आपका केस कॉमन पोर्टल ने स्टेट ऑफिसर के पास दे दिया तो स्टेट ऑफिसर के पास भी पूरी पावर है कि वो, वो CGST as well as SGST दोनों का रिफंड दे सके। चलिए, ये ऑफिसर को असाइन होगी आपकी केस, रिफंड की केस। अब ये आपको नहीं समझना, वो कॉमन पोर्टल कर देगा। अब ऑफिसर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स चेक करेगा कि हाँ आपके सारे डॉक्यूमेंट सही है। ओके, जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अटैच किए एज पर लॉ, जो एज पर लॉ कहे गए वो सारे रूल्स के हिसाब से आपने डॉक्यूमेंट्स अटैच कर दिए, वो यहाँ पे एक बार चेक करेगा। अगर किस कुछ डॉक्यूमेंट में डेफिशिएंसी आई, आई रिपीट, कोई डॉक्यूमेंट में डेफिशिएंसी आई तो वो पंद्रह दिन के अंदर, सुनिए ध्यान से, वो पंद्रह दिन के अंदर वो डेफिशिएंसी मेमो इशू करेगा। पंद्रह दिन के अंदर वो डेफिशिएंसी मेमो इशू कर देगा आपको कि भाई ओके, और वो फॉर्म होगा R F D zero three. R F D zero three में ओके वो कहेगा कि ये जो है डेफिशिएंसी है ये पूरी करो, और वो पंद्रह दिन में करेगा ना। एक तो ये ऑप्शन होगा कि डेफिशिएंसी आ गई और वो आपको डेफिशिएंसी मेमो दे रहा है, या फिर कोई डेफिशिएंसी नहीं होगी। अगर कोई डेफिशिएंसी नहीं होगी तो वो पंद्रह दिन के अंदर एक्नॉलेजमेंट दे देगा आर एफ डी जीरो टू की, ओके, एक्नॉलेजमेंट दे देगा कि भाई आपका रिफंड मिल गया, और उस एक्नॉलेजमेंट में स्पेसिफाई करेगा date of receipt of complete application. ये बहुत जरूरी है, ये बहुत जरूरी है कि आपका कंप्लीट एप्लीकेशन कब माना जाएगा, ओके कब माना जाएगा, तो वो एक्नॉलेजमेंट में लिखेगा कि भाई आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो गया और इस डेट से वो कंप्लीट माना जाएगा। अब आपका एप्लीकेशन आ गया, ओके, तो चलिए आपने R F D zero one file किया, ऑफिसर ने चेक किया, अगर ओके डेफिशिएंसी होगी तो वो आपको इन्फॉर्म किया, डेफिशिएंसी आपने पूरी की, नहीं होगी तो आइदर आपने डेफिशिएंसी पूरी कर दी होगी तो फिर आपको वो एक्नॉलेजमेंट दे देगा, नहीं किया होगा, डेफिशिएंसी नहीं होगी तो डायरेक्ट एक्नॉलेजमेंट दे देगा विद इन फिफ्टीन डेज, और उसमें से स्पेसिफाई कर देगा ओके उस एक्नॉलेजमेंट में कि किस दिन आपका एप्लीकेशन कंप्लीट एप्लीकेशन माना जाएगा। यहां तक समझ में आया सबके? यस और नो? यहां तक प्रोसीजर समझ में आई क्या सबके?
चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब आगे की स्टेप देखो। अगर एक्नॉलेजमेंट दे दिया आपको, अगर एक्नॉलेजमेंट दे दिया, इसका ए के डब्ल्यू मतलब एक्नॉलेजमेंट, अगर एक्नॉलेजमेंट दे दिया है तो ये मान लिया जाएगा कि एप्लीकेशन एक्सेप्टेड। ओके, ये एक्नॉलेजमेंट आ गई, जिस दिन ये एक्नॉलेजमेंट आ गई उसी दिन मान लिया जाएगा कि एप्लीकेशन एक्सेप्टेड। अब आपका एप्लीकेशन जाएगा प्रोसेसिंग और वेरिफिकेशन, मतलब अब पूरा कंप्लीट प्रोसेसिंग होगा, उसको वेरी वेरीफाई किया जाएगा, हर डॉक्यूमेंट के साथ चेक किया जाएगा। ओके, अगर ऑफिसर को ज़रूरत पड़ी तो ऑफिसर आपकी प्लेस पे स्क्रूटिनी करने भी आ सकता है। जो जो रिक्वायर्ड चीज़ें उसको ज़रूरत पड़ेगी वो आएगा स्क्रूटिनी करने। हो सकता है कोई सी ए सी, सी सर्टिफिकेट मांग ले आपसे, हो सकता है कोई डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा मांग ले, हो सकता है वो क्रॉस वेरिफिकेशन कर ले, उसको जो जो करना है वो यहाँ पे ओके जहाँ तक है ये प्रोसेसिंग करेगा। प्रोसेसिंग के बाद ये स्टेप मैं बाद में लूंगा, पहले इस स्टेप को खत्म करता हूँ। ओके, पहले इस स्टेप को खत्म करता हूँ। अब प्रोसेसिंग के बाद वो देगा आपके अगेंस्ट में ऑर्डर। आई रिपीट, प्रोसेसिंग के बाद वो देगा आपके अगेंस्ट में ऑर्डर, अगेंस्ट में नहीं कहेगा, आपके रिफंड का ऑर्डर देगा। ओके, ये रिफंड ऑर्डर, अब देखिए ऑर्डर देते वक्त हो सकता है कि वो आपका ऑर्डर एक्सेप्ट कर ले, मतलब रिफंड एक्सेप्ट कर ले और रिफंड का ऑर्डर दे, या फिर रिजेक्शन का ऑर्डर दे। हाँ, रिजेक्शन का भी ऑर्डर आएगा कि भाई एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया, पर हमारी वेरिफिकेशन के बाद हमें ऐसा लगता है कि आपने, आपको doctrine of unjust enrichment applicable है, आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है, आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है, या फिर आपकी सिचुएशन रिफंड के लिए फिट नहीं बैठती है, तो वो रिजेक्ट कर देगा। ओके, और दूसरा वो एक्सेप्ट कर देगा। चलिए, अब अगर वो रिजेक्ट करेगा तो आगे प्रोसीजर क्या है? ओके, रिजेक्शन के पहले वो आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगा, आपको नोटिस देगा कि हम आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों ना करें, उसको कहा जाता है अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। और रिजेक्ट होने के बाद वो रिजेक्शन ऑफ रिफंड ऑर्डर आपको दे देगा कि नहीं, हम आपको रिफंड ग्रांट नहीं कर सकते। ओके, क्यों? क्योंकि आपने बर्डन पास ऑन कर दिया है, या कोई डॉक्यूमेंट आपका अवेलेबल नहीं है, या आपने रिफंड लेने की जो कंडीशन है वो कंडीशन आपने फुलफिल नहीं की है। अगर वो कंडीशन आपने फुलफिल नहीं की है मतलब आप रिफंड लेने के लिए एलिजिबल नहीं हो, और अगर आप रिफंड लेने के लिए एलिजिबल नहीं हो तो question of refund does not arise. चलिए, फिर आपके पास क्या ऑप्शन है? आपके पास ये ऑप्शन है, ऑप्शन है कि रिफंड आपका कैंसिल कर दिया डिपार्टमेंट ने और आपको लगता है कि नहीं आप रिफंड मिलना चाहिए, तो आप अपील में जा सकते हो। ओके, तो जो भी एग्रीड पर्सन है, एग्रीगेट पर्सन नहीं, एग्रीड पर्सन, यहाँ पे जो भी यहाँ पे एग्रीड पर्सन है वो एग्रीड पर्सन जो है या अपील में जा सकता है। Appeal appellate authority, appellate tribunal या कोर्ट में वो जाएगा। अगर कोर्ट में जाने के बाद केस आपके फेवर में आ गई, वेरी इंपॉर्टेंट, कोर्ट में जाने के बाद अगर केस आपके फेवर में आ गई और आपको रिफंड अलाउ कर दिया गया, ओहो ओके, केस आपके फेवर में आ गई और आपको रिफंड अलाउ कर दिया गया, तो ऐसे सिचुएशन में आपको रिफंड तो मिलेगा ही और 9% पर एनम से इंटरेस्ट भी मिलेगा। आई रिपीट, 9% पर एनम से from the date of application, okay, from the date of application यानी जिस दिन आपने अप्लाई किया था आपका डेट ऑफ एप्लीकेशन कब माना जाएगा? ओके, डेट ऑफ एप्लीकेशन माना जाएगा जिस दिन ऑफिसर ने आर एफ डी जीरो टू के एक्नॉलेजमेंट में ये बताया कि आपका एप्लीकेशन अब कंप्लीट हो गया है, तो इस डेट से आपको, इस डेट से आपको इंटरेस्ट मिलेगा और वो इंटरेस्ट आपको नाइन परसेंट पर एनम से मिलेगा till the date of refund paid. Okay, यानी till the date of refund paid आपको नाइन परसेंट। खास बात समझ लो, खास बात यह है कि वैसे जब भी गवर्नमेंट इंटरेस्ट देती है तो गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट छह परसेंट से ही देती है। मैं आगे पढ़ाऊंगा, गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट छह परसेंट से ही देती है, पर ये स्पेशल केस है जहां गवर्नमेंट आपको नाइन परसेंट से इंटरेस्ट दे रही है। कौन सी स्पेशल केस है कि भाई केस आपकी कोर्ट में जा चुकी है और कोर्ट में जाने के बाद, सुनो ध्यान से, केस आपकी कोर्ट में गई और कोर्ट में जाने के बाद रिफंड प्रोसेस हुआ, आप केस जीत गए और आपको रिफंड प्रोसेस हुआ, तो गवर्नमेंट उस सिचुएशन में आपको नाइन परसेंट पर एनम से जिस दिन आपने अप्लाई किया था वहां से लेके till the date of okay refund granting, यानी जब तक आपको रिफंड नहीं दिया जाएगा, एक्चुअली पे नहीं किया जाएगा, तब तक आपको नाइन परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देगी। समझा क्या? समझा होगा तो सभी लोग जितने भी कनेक्टेड है वाई टाइप करो, मुझे आपका रिस्पॉन्स चाहिए। ओके, वाई टाइप करो। चलो, ये तो था अगर आपका रिफंड रिजेक्ट हुआ, रिजेक्शन ऑर्डर आया एक्सेट्रा। अगर ऑफिसर ने आपका रिफंड एक्सेप्ट कर लिया, अगर ऑफिसर ने आपका रिफंड एक्सेप्ट कर लिया तो यहां पे रिफंड ऑर्डर आती है R F D zero six, learn करना, दो दो फॉर्म तो लर्न करना। आर एफ डी जीरो वन में, आर एफ डी जीरो वन में यहाँ पे एप्लीकेशन होता है और रिफंड ऑर्डर आती है आर एफ डी जीरो सिक्स में। ओके, अब आर एफ डी जीरो सिक्स में जो वो क्या कहते हैं, हैज टू बी इशूड, ये जो रिफंड ऑर्डर है it has to be issued within sixty days from the date of receipt of complete application. मतलब क्या, ये जो डेट ऑफ कंप्लीट एप्लीकेशन थी जो आर एफ डी जीरो टू में नोटिफाई की गई थी कि भाई ये डेट है जब जहां कंप्लीट एप्लीकेशन माना जाएगा, इस डेट से आपका ऑर्डर साठ दिन के अंदर आ जाना चाहिए। सिक्सटी डेज के अंदर ऑर्डर, आइदर एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन ऑर्डर, पर साठ दिन दिए हैं तो सिक्सटी डेज में ये ऑर्डर आपका इश्यू कर देगा डिपार्टमेंट, बाय लॉ ये कर देगा। डिपार्टमेंट पे बहुत ट्रिमेंडस प्रेशर होता है कि किसी ने भी एप्लीकेशन फाइल किया रिफंड का तो उनको साठ दिन में ऑर्डर कंक्लूड करनी ही करनी पड़ती है। ओके, तो लेकिन सीबीआईसी कहता है it is advisable to issue the order within forty five days. अब देखो, वैसे एग्जाम में तो आप सिक्सटी डेज ही लिखोगे कि भाई ऑर्डर कितने दिन में आनी चाहिए, तो ऑर्डर सिक्सटी डेज में आनी चाहिए, लेकिन सीबीआईसी कहता है कि यहाँ पे ओके हम सारे डिपार्टमेंट को ये एडवाइस करते हैं, हम सारे डिपार्टमेंट को ये एडवाइस करते हैं कि वो ऑर्डर जो है सिक्सटी डेज पूरा ना ले, जल्दी कर दे, पंद्रह दिन पहले ही कर दे, फोर्टी फाइव डेज में ही अपने ऑर्डर्स इशू कर दे, may be acceptance order, may be rejection order, जो भी है। पर आर एफ डी जीरो सिक्स में एक्सेप्टेंस ऑर्डर हो गए तो पैंतालीस दिन में ही वो खत्म करे। सर क्यों पंद्रह दिन पहले क्यों एडवाइस किया गया? एडवाइजेबल पंद्रह दिन ओके पहले इसलिए था, इसका रीजन आगे इंटरेस्ट में बताऊंगा। ओके, इंटरेस्ट में गवर्नमेंट अपना इंटरेस्ट बचाना चाहती है। भाई सर वो नहीं समझा, दो मिनट के लिए रुक जाना, हम आगे कवर करेंगे, लेकिन ये एडवाइजेबल है कि उसने पैंतालीस दिन में होगा। नाउ Next which is very very important, और वो क्या, वो ये बेटा मिनिमम रिफंड अमाउंट जो है यहाँ पे, I repeat minimum refund amount जो है वन थाउजेंड के वन थाउजेंड या उसके ऊपर होना चाहिए। मतलब अगर आपका रिफंड अमाउंट यहाँ पे एक हज़ार से कम होगा, आई रिपीट एक हज़ार से कम होगा, तो वो सिचुएशन में आपको रिफंड नहीं दिया जाएगा। फिर वो आपने बर्डन पास ऑन किया हो या नहीं किया हो, आपको नहीं दिया जाएगा। चिल्लर केसेस में और डिपार्टमेंट ग्रांट भी नहीं करता। आप, आप अगर यहाँ पे क्लेम कर रहे हो तो आपकी रिफंड अमाउंट एक हज़ार से ज़्यादा होनी चाहिए। चलिए, अब आपका रिफंड ऑर्डर तो आ गया, आपने एप्लीकेशन दिया, प्रोसेस हुआ, रिफंड ऑर्डर आ गया। लेकिन रिफंड ऑर्डर देते वक्त दो चीजों का डिपार्टमेंट बहुत ख्याल रखती है। ऑर्डर तो दे देगी कि हाँ रिफंड ग्रांटेड, रिफंड हो गया, लेकिन अब वो रिफंड आपको दिया जाए या नहीं दिया जाए, रिफंड आपका निकलेगा, आपने एक्सेस टैक्स दिया या कुछ भी आपने एज पर जो हमने इतनी सारी सिचुएशंस पढ़ी हैं उसमें आप कोई भी सिचुएशन में आते, ठीक है, जो भी सिचुएशन में आते हैं आपको रिफंड एलिजिबल है, पर हम रिफंड एक्चुअली दे क्या आपको, तो डिपार्टमेंट यहाँ चेक करेगा कि आपको doctrine of unjust enrichment applicable होगी क्या। मतलब डिपार्टमेंट ये देखेगा कि क्या आपने ये बर्डन पास ऑन तो नहीं किया। अगर आपने बर्डन पास ऑन कर दिया होगा तो फिर इवन दो ऑर्डर आ गई पर ये पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड में ट्रांसफर कर देंगे, या कस्टमर क्लेम करने आया दो साल के अंदर तो उसको देंगे। दो साल तक वेट करेंगी गवर्नमेंट, दो साल तक अगर कोई क्लेम करने नहीं आया तो कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर कर देगी। यानी, यानी ऑर्डर तो आर एफ डी जीरो सिक्स की आएगी, पर आर एफ डी जीरो सिक्स की ऑर्डर आने के बाद आपको एक्चुअल देना कि नहीं देना उसके लिए डॉक्ट्रिन चेक करेगी, doctrine of unjust enrichment check करेगी। ओके, अगर आपने ये बर्डन पास ऑन नहीं किया है, आप ये प्रूव कर सकते हो, ओके, तो फिर आपको वो रिफंड देगी। अगर आपने ये बर्डन पास ऑन कर दिया है तो आपको रिफंड नहीं देगी। दो साल तक वेट करेगी कि कोई कस्टमर ओके जिसने बर्डन लिया है वो क्लेम करने आता है क्या। दो साल में अगर कोई क्लेम करने नहीं आया तो वो पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर कर देगी। तो यहां आपकी डॉक्ट्रिन चेक की जाएगी। ओके, नाउ यहां पे मैंने दो पार्ट किए। कुछ केसेस में ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ओके, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कुछ केसेस में आपकी डॉक्ट्रिन नहीं चेक होगी, यानी आपको डायरेक्ट रिफंड मिल जाएगा, यानी ऑफिसर आपको बिल्कुल नहीं पूछेगा कि आपने पास ऑन किया क्या, ओके बताओ, नहीं, ऑफिसर बिल्कुल भी आपको नहीं पूछेगा। कुछ केसेस में आपकी डॉक्ट्रिन बिल्कुल भी चेक नहीं होगी। एग्जाम में ये बहुत सी बार क्वेश्चन आता है कि कौन सी ऐसी केसेस है जहां doctrine of unjust enrichment check नहीं होता है, जहां डायरेक्ट रिफंड आपको दिया जाता है, जहां डिपार्टमेंट आपको बिल्कुल भी नहीं पूछता है कि आपने बर्डन पास ऑन किया है नहीं किया है। तो भाई ये केसेस भी हम पढ़ेंगे। देखो ये सब आने वाली केसेस है और पूरी थ्योरी का एक फ्लो मैं आपको बता रहा हूं, सो दैट मेरे ये टॉपिक से आप इमीडिएट लिंक हो जाए और आपको ये रिफंड चैप्टर जो लोग कहते हैं कि बहुत थ्योरेटिकल है, जो लोग कहते हैं कि यहाँ समझ में नहीं आता, ये बहुत ईजी वे में आपको समझ में आ जाए। तो कौन कौन सी केसेस है जहां पे ओके डायरेक्ट रिफंड होगा, ओके डॉक्ट्रिन चेक नहीं होगी, डिपार्टमेंट देखेगा हाँ सब डॉक्यूमेंट सही, ग्रांट द रिफंड, चलो इसको रिफंड ग्रांट कर दो। ओके, पहला है अगर आपका एक्सपोर्ट होगा विदाउट बॉन्ड और आपने आईजीएसटी पे किया होगा तो उस आईजीएसटी का रिफंड डायरेक्ट आएगा।
जीरो रेट सप्लाई के केस में आईटीसी का रिफंड आपको आएगा या इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर में डायरेक्ट रिफंड आएगा। गवर्नमेंट ये नहीं पूछेगी कि आपने बर्डन पास ऑन किया कि नहीं किया, आपको सीधा डॉक्यूमेंट चेक हो गए और सीधा का सीधा रिफंड दे दिया जाएगा। ई कैश लेजर में आपने एक्सेस दिया है, भाई आपने ई कैश लेजर में ऑलरेडी एक्सेस दिया हुआ है पैसा, अगर ई कैश लेजर में आपने ऑलरेडी एक्सेस दिया हुआ पैसा है, आपका ही पैसा है, ओके, उसको क्यों पूछेंगे कि डॉक्ट्रिन लगेगी नहीं लगेगी? <coughs> वो तो टैक्स एडजस्ट करने के बाद एक्सेस पैसा आपका है। ओके, तो ई कैश लेजर में आने वाला एक्सेस पैसा आपका पैसा है और वहां पे आपको डायरेक्ट रिफंड दिया जाएगा, आपके एक्स्ट्रा पैसे को वो नहीं पूछेंगे, ओहो डॉक्ट्रिन वगैरह नहीं पूछेंगे। उसके बाद में रिफंड वाउचर, रिफंड वाउचर का जो हमने अगर कस्टमर को पूरा का पूरा रिफंड कर दिया है तो रिफंड वाउचर जो आपने बना है वो डायरेक्ट रिफंड होगा। आपने रॉन्ग हेड में पे किया है, रॉन्ग हेड में पे किया तो डॉक्ट्रिन क्यों होगा बेटा? गलती से मैंने आईजीएसटी में पे कर दिया और मुझे सीजीएसटी एसजीएसटी में पे करना था, तो सीजीएसटी एसजीएसटी में नया पेमेंट करूंगा, आईजीएसटी का डायरेक्ट रिफंड मिलेगा। आई रिपीट, आईजीएसटी का डायरेक्ट रिफंड मिलेगा। Refund if burden is not shifted, आपने बर्डन शिफ्ट नहीं किया है, आप प्रूव कर सकते हो तो डायरेक्ट आपको मिलेगा। और कुछ notified cases of the government, okay, जहां डायरेक्ट रिफंड है। एक बात बता दूं, अगर कोई क्लाइंट इस केस वाला आता है, एक्सपोर्ट वाला आता है, जीरो रेट का आता है, ओके, तो आप एक दिक्कत से बच जाते हो डॉक्ट्रिन प्रूव करने से कि सर हमने पास ऑन नहीं किया, वो प्रूव करना पड़ना मतलब और थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड काम ही है। ओके, तो अगर कोई ई कैश लेजर का रिफंड है फटाक से निकल जाता है, रिफंड वाउचर का है, रॉन्ग हेड का है, या आपने बर्डन शिफ्ट नहीं किया है, हाँ ये थोड़ा मुश्किल ही जाता है कि आपने बर्डन शिफ्ट नहीं किया है, प्रूव करने जाओ, यहाँ आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। बाकी के केस में आपको कम मेहनत में सिर्फ डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करो, आपको रिफंड दे दिए जाएंगे। और बेटा ये जो रिफंड है सेल्फ डिक्लेरेशन पे, ब-, मतलब क्लाइंट अपना सेल्फ डिक्लेरेशन करेगा कि ये, ये डॉक्यूमेंट है, इतना मेरा रिफंड बनता है, व्हाट एवर इट मे बी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सारे रिफंड आपको यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे ओके दे दिए जाएंगे। यहाँ आपसे कोई भी सीए सीएमए का सर्टिफिकेट नहीं मांगा जाएगा, ये डायरेक्ट रिफंड है, ओके, सारे रिफंड आपको सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे दिए जाएंगे। लेकिन इसके अलावा, यानी ये जो रिफंड है इसके अलावा कोई भी रिफंड होगा तो in all other cases okay doctrine check की जाएगी और amount credited to consumer welfare fund. अगर आप प्रूव नहीं कर पाए कि आपने बर्डन लिया है तो पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को जाएगा। और इस मतलब ये इसके अलावा अगर आपके रिफंड बनते हैं तो यहाँ पे अमाउंट अगर 2 लाख या उससे कम होगी तो सेल्फ डिक्लेरेशन, और अमाउंट 2 लाख से ज्यादा होगी तो फिर सीए का भी सर्टिफिकेट मांगा जाएगा कि भाई सीए सर्टिफाई करके देगा कि बर्डन पास ऑन नहीं किया है। अगर सीए ने सर्टिफाई करके दिया कि बर्डन पास ऑन नहीं किया है तो ही रिफंड दिया जाएगा। अगर अमाउंट 2 लाख से ज्यादा होगी, 2 लाख या उससे कम होगी रिफंड की अमाउंट, तो यहाँ पे ओके आपको जो है सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे रिफंड दे दिया जाएगा। चलो भाई ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। यस और नो, समझ में आया कि नहीं आया बोलिए।
चलो ये तो हुआ रिगार्डिंग टू डॉक्ट्रिन कि भाई डॉक्ट्रिन चेक होती है, लेकिन कुछ केसेस में डायरेक्ट रिफंड मिलता है और बाकी केस में डॉक्ट्रिन चेक होगी, पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर हो सकता है, लेकिन आप अगर प्रूव कर दो कि आपने बर्डन शिफ्ट नहीं किया है और उस केस में <clears throat> अगर अमाउंट 2 लाख या उससे कम होगा तो आपको रिफंड सेल्फ डिक्लेरेशन बेसिस पे मिल जाएगा और 2 लाख से ज़्यादा होगा तो आपको सी ए सी एम ए का सर्टिफिकेट भी लगेगा। ओके, तो ये था ओके यहाँ पे प्रोसीजर। प्लस रिफंड ऑर्डर देते वक्त, प्लस रिफंड ऑर्डर देते वक्त आपका रिफंड होल्ड भी किया जा सकता है, आपका रिफंड होल्ड भी किया जा सकता है। सर क्यों? Order giving rise to refund is subject matter of appeal और फर्दर प्रोसीडिंग और एनी प्रोसीडिंग आर पेंडिंग। ओके, यहाँ पे हम्म, ये थोड़ा मैं आगे आपको और अच्छे समझाऊंगा कि कौन-कौन से सिचुएशन में अगर जो रिफंड ऑर्डर है वो अपील में जा रही है, मतलब आप अपील फाइल कर रहे हो, ओके, या ऑफिसर का हायर अथॉरिटी उसकी अपील फाइल कर रहा है। कभी-कभी क्या होता है, हायर अथॉरिटी अपने लोअर अथॉरिटी की अपील फाइल कर देता है, ओके, तो फिर वो विथहोल्ड कर दी जाएगी। या कमिश्नर में withheld the refund is likely to adverse effect of revenue, मतलब क्या, ओके, विथहोल्डिंग में सेकंड सिचुएशन है कि मैं ये आपको डिटेल में थ्योरी में तो समझाऊंगा। सेकंड सिचुएशन है कि ऐसा लग रहा है कि भाई आ, अभी रिफंड, क्योंकि पुराने ड्यूज आपके बाकी है, हाँ ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पुराने ड्यूज आपके बाकी हो गए, तो अगर पुराने ड्यूज बाकी हो गए तो ऑफिसर ऐसा समझेगा कि अगर आप उसने रिफंड दे दिया तो पुराना पैसा नहीं आ सकता है, तो वो केस में विथहेल्ड कर लेगा। या wrong withholding of refund application entitled to interest 6% for the period of delay of in payment. हाँ, पर क्या रहे, अगर विथहेल्ड कर दिया गया और गलत गल रॉन्ग विथहोल्डिंग हो गया, रॉन्ग विथहोल्डिंग होगा तो फिर ओके आपको इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, गवर्नमेंट को इंटरेस्ट देना पड़ेगा और वो 6% पर एनम से देना पड़ेगा। इसके बारे में हम आगे और डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलो, ये मैंने ऑर्डर देते वक्त क्या होगा ये हमने देखा। नाउ ये जो आर एफ डी जीरो सिक्स की ऑर्डर, ध्यान सुनिएगा, R F D, R F D zero six की ऑर्डर है, इस ऑर्डर में ये कंफर्म हो गया कि रिफंड मिलेगा, पर यहां पे मतलब रिफंड एलिजिबल हो, लेकिन अब ये ऑर्डर से दूसरी ऑर्डर जाती है कि अब पे करो, क्योंकि रिफंड एलिजिबल हुए इसका मतलब पे करना ऐसा नहीं, कभी-कभी डॉक्ट्रिन भी लग जाती है। ओके, डॉक्ट्रिन लगी तो पैसा कंज्यूमर वेलफेयर फंड को चले जाता है, इसलिए आर एफ डी जीरो सिक्स में रिफंड यहां पे आएगा, ये कंफर्म हो गया। अब अगर आपको रिफंड देना है या जो भी एलिजिबल बंदा है उसको रिफंड देना है, तो ये ऑफिसर अब पेमेंट ऑर्डर भेज देगा आर एफ डी जीरो फाइव में। आर एफ डी जीरो फाइव में लिखेगा कि चलो इसको पेमेंट करो, तो रिफंड ऑर्डर अलग, पेमेंट ऑर्डर अलग। अब इसके बीच में एक सिचुएशन हो सकती है, समझ लो आपका 10 लाख का रिफंड निकल रहा है, आई रिपीट, आपका 10 लाख का रिफंड निकल रहा है तो उसकी पेमेंट ऑर्डर हो सकता है कम जा सकती है। क्यों? क्योंकि हो सकता है 54 79 में पुरानी कोई रिकवरी होगी। सेक्शन 79 याद करो, ओके, सेक्शन हमने 73, 74, 79 ओके देखा था रिकवरी प्रोसीजर। तो अगर पुरानी रिकवरी अमाउंट पड़ी होगी तो वो 10 लाख में से कट कर दिया जाएगा। और पुराने टैक्सेस वैट के, सर्विस टैक्स के ड्यूज बाकी हो गए वो भी कट कर दिया जाएगा। इन शॉर्ट आपका अगर 10 लाख का रिफंड निकलता है तो जरूरी नहीं कि पेमेंट ऑर्डर पूरी 10 लाख की होगी। ओके, पुराने कोई ड्यूज हो गए तो पुराने ड्यूज एडजस्ट हो जाते हैं और पुराने ड्यूज एडजस्ट करने के बाद आपका ओके नेट पेमेंट ऑर्डर इस बंदे को कितना रिफंड देना है, ओके वो पेमेंट ऑर्डर जाती है आर एफ डी 05 में और वो पेमेंट ऑर्डर जाती है P F M S. Okay, government का एक मैनेजमेंट सिस्टम है, public finance management system, government का एक डिपार्टमेंट है पीएफएमएस, मतलब public finance management system, government का एक डिपार्टमेंट है। ओके, वहां पे वो ऑर्डर चली जाती है कि इसको नेट कितना देना है, ओके, सभी एडजस्टमेंट होने के बाद। अब देखो ये जो है पेमेंट ऑर्डर ओके पीएफएमएस को जाएगी। अब ये कॉन्सेप्ट को थोड़ा समझ लो, revalidation of order, I repeat revalidation of order. अगर disburse in same financial year और not disburse in same financial year, थोड़ा समझ इस बात को समझ लो। आर एफ डी 06 का ग्रांट ऑफ रिफंड का ऑर्डर आ गया, ग्रांट ऑफ रिफंड का ऑर्डर आने के बाद वो जाएगा पेमेंट, पेमेंट ऑर्डर जाएगी पीएफएमएस को, ऑफिसर पेमेंट ऑर्डर भेजेगा आर एफ डी 05 में पीएफएमएस को। अगर पीएमएस, पीएफएमएस ने सेम फाइनेंशियल ईयर में डिसबर्स कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पीएफएमएस ने सेम फाइनेंशियल ईयर में डिसबर्स नहीं किया, ओके, पैसा डिसबर्स नहीं किया, समझ लो ओके, यहाँ पे 15 मार्च को आर एफ डी 05 गया ऑफिसर के थ्रू, ऑफिसर ने 15 मार्च को आर एफ डी 05 दिया कि पेमेंट कर दो इसको, और गवर्नमेंट का ये जो डिपार्टमेंट है public finance management system, okay, इसने सेम फाइनेंशियल ईयर यानी 31 मार्च तक, 31 मार्च तक यहाँ पे उसको प्रोसेस नहीं किया, डिसबर्स नहीं किया, तो फिर ओके ईयर बदल जाएगा, और अगर ईयर बदल जाएगा तो इस ऑफिसर को ये आर एफ डी 05 का ऑर्डर फिर से रीवैलिडेट करना पड़ेगा। रीवैलिडेट करना पड़ेगा मतलब क्या? ओके, मतलब ये हुआ कि फाइनेंशियल ईयर खत्म हो जाता है तो पुरानी ऑर्डर नहीं चलती है, फिर ये P F S M, P F M, P F M S department, okay, अब नए फाइनेंशियल ईयर में जो ऑफिसर ने रिफंड ग्रांट किया था, जो ऑफिसर ने यहाँ पे रिफंड ग्रांट किया था, ओके, उसको कहेगा कि नहीं, तुमने जो पुराना आर एफ डी 05 दिया वो पुराना आर एफ डी 05 अब काम का नहीं है, अब आप मुझे ये फाइनेंशियल ईयर का पेमेंट ऑर्डर फिर से दो आर एफ डी 05, जिसको कहते हैं रीवैलिडेशन, जिसको कहते हैं रीवैलिडेशन, और वो रीवैलिडेशन होने के बाद ही डिसबर्स किया जाएगा।
मतलब क्या? मतलब रिफंड ग्रांट होने के बाद यहाँ पे सेम फाइनेंशियल ईयर में डिसबर्स हो गया तो कोई रिवैलिडेशन करने की जरूरत नहीं है। लेकिन आर एफ डी जीरो सिक्स में अगर रिफंड ग्रांट हो गया और वो सेम फाइनेंशियल ईयर में डिसबर्स नहीं हो पाया through public finance management system, तो आपको R F D zero five zero six revalidate नहीं करना है, आर एफ डी जीरो फाइव आपको रिवैलिडेट करना पड़ेगा। आई रिपीट, आर एफ डी जीरो फाइव आपको रिवैलिडेट करना पड़ेगा, यानी इस ऑफिसर को आर एफ डी जीरो फाइव नया भेजना पड़ेगा। और फिर ओके पी एफ एम एस, ओके आपने जो बैंक डिटेल्स दी थी रजिस्ट्रेशन के टाइम उसको वेरीफाई करेगा और अमाउंट डिसबर्स कर देगा, और अमाउंट डिसबर्स कर देगा ओके यहाँ पे इंटरेस्ट के साथ। अब इंटरेस्ट कब मिलता है आपको? इंटरेस्ट मिलेगा six percent per annum. If refund is not paid within sixty days of application, यानी ये जो कंप्लीशन ऑफ एप्लीकेशन था, ये जो date of completion of application थी, यहां से अगर सिक्सटी डेज में रिफंड नहीं दिया तो इंटरेस्ट आएगा, यानी सिक्सटी वन डे से इंटरेस्ट आएगा। ओके, तो इंटरेस्ट जो, सॉरी सॉरी बेटा, हाँ जस्ट मिनट, जस्ट मिनट बेटा, एक मिनट, हाँ हम्म, यहां आपको लिखना होगा तो लिख दो, यहां आपको लिखना होगा तो लिख दो। ओके, इंटरेस्ट आएगा, इंटरेस्ट का पीरियड होगा, इंटरेस्ट का पीरियड होगा from sixty month day till date of payment, payment of refund, from sixty month day till date of payment of refund, sixty one day से till date of payment of refund, date of payment of refund. चलो तो अब देखो इस बात को समझो कि साठ दिन के अंदर अगर नहीं दिया, ओके साठ दिन के अंदर नहीं दिया तो फिर सिक्सटी वन डे से गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट के साथ प्रोसेस करेगी, यहाँ सिक्स परसेंट पर एनम से। अब दोनों का डिफरेंस समझ लो, यहाँ पे भी इंटरेस्ट है, नाइन परसेंट, यहाँ पे भी इंटरेस्ट है सिक्स परसेंट। आपको नाइन परसेंट इंटरेस्ट कब मिलेगा? नाइन परसेंट इंटरेस्ट तब मिलेगा जब कोर्ट की ऑर्डर से रिफंड आया, और वो nine percent from the date of application से मिलेगा। ध्यान सुनिएगा, nine percent from the date of application से मिलेगा टिल द डेट ऑफ रिफंड। और ये सिक्स परसेंट कब मिलेगा? जब कोर्ट से नहीं, ओके, ऑफिसर का जो यहाँ पे रिफंड प्रोसेस ग्रांट हुआ, और अगर ऑफिसर साठ दिन के अंदर दे देता है पैसा तो कोई इंटरेस्ट नहीं। अगर ऑफिसर आपको साठ दिन के अंदर ओके पीएफएमएस के थ्रू प्रोसेस कर देता है तो कोई रिफंड नहीं मिलेगा, सॉरी कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो साठ दिन में प्रोसेस नहीं कर पाया तो फिर इंटरेस्ट सिक्सटी वन डे से आपको दिया जाएगा। इसीलिए सीबीआईसी गवर्नमेंट का इंटरेस्ट बचाने के लिए अपने सारे डिपार्टमेंट को कह रही है कि ऑर्डर पैंतालीस दिन में ही दो, ऑर्डर पैंतालीस फोर्टी फाइव डेज में ही दो। क्यों? वैसे तो टाइम पीरियड ऑर्डर देने का सिक्सटी डेज है, लेकिन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट अगर सिक्सटी डेज को ऑर्डर देगी, समझ लो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने सिक्सटी डे को ऑर्डर दिया from the date of application, फिर वो जाएगा पेमेंट ऑर्डर जाएगी पीएफएमएस के साथ, और पीएफएमएस जो है आगे डिसबर्स करेगा। मतलब अगर ऑर्डर लेट हुई और पूरा साठ दिन यूज किया तो इंटरेस्ट जाना ही है, इसमें गवर्नमेंट का इंटरेस्ट का लॉस हो जाता है। लेकिन अगर हमारे ऑफिसर ने पैंतालीस दिन के अंदर पैंतालीस डेज के अंदर ऑर्डर यहां पे बना ली तो एटलीस्ट आगे की प्रोसेस के लिए पंद्रह दिन मिल जाएंगे और ओके हम गवर्नमेंट का इंटरेस्ट बचा सकते हैं। इसलिए एग्जाम में लिखते वक्त आप जरूर ये लिखिएगा कि आर एफ डी जीरो सिक्स की ऑर्डर जो है वो जाएगी साठ दिन में, लेकिन ये एडवाइजेबल है, एडवाइजेबल है कि अगर पैंतालीस डेज में कंप्लीट कर सको तो ज्यादा बेटर होगा। और इस तरह से आपको अल्टीमेटली क्या ग्रांट हो जाएगा बेटा, तो इस तरह से आपको ग्रांट हो जाएगा आपका रिफंड। ओके, ये प्रोसेस समझ में आई कि नहीं आई बताइए, ये प्रोसेस आपको समझ में आया कि नहीं आया बताइए, बोलो फटाफट। कंप्लीट, कोई डाउट हो तो पूछो। मैंने पूरा यहाँ पे गीता सार रिफंड का ओके पूरी प्रोसेस गीता सार इसमें समझाने की कोशिश की है। बस अब ये जो पूरा गीता सार था इसके हर अध्याय को यहाँ पे मैं <laughs> धीरे धीरे डिटेल में पढ़ाऊंगा, इसके हर अध्याय को पढ़ाऊंगा। एक अध्याय ये भी है, ये बाकी है जो आपको बताऊंगा। ये क्या होता है, प्रोविजनल ऑर्डर। पहले तो बताओ यहां तक समझा क्या? ओके, और कुछ छोटा बड़ा पॉइंट आपको नहीं समझा होगा तो डोंट वरी, क्योंकि ये तो सार था, अध्याय बाकी है, ये तो सार था, अध्याय बाकी है। चलो अब ये सेवन ए थोड़ा आपको समझा देता हूं।
प्रोविजनल ऑर्डर, ओके, आपको एक बात बताओ क्या, ये जो एक्सपोर्ट करते हैं ना, गवर्नमेंट के बड़े लाडले होते हैं, बहुत लाडले होते हैं गवर्नमेंट के, यानी उनको ना बहुत बेनिफिट देते हैं। अब ये प्रोविजनल ऑर्डर क्या है अब ग्रांटिंग रिफंड RFD 04 बताता हूँ। It is available only in case of ITC refund of ZRS. ITC refund of, ये प्रोविजनल ऑर्डर सब केस में नहीं मिलती है। ये प्रोविजनल ऑर्डर RFD 04 की अगर आपके आईटीसी के रिफंड हो गए ऑफ ZRS, ZRS मतलब जीरो रेटेड सप्लाई, तो वो केस में आपको प्रोविजनल ऑर्डर, ओके, और वो सात दिन के अंदर ही, सात दिन के अंदर ही 90% ऑफ टोटल रिफंड का ऑर्डर दे दिया जाता है। मतलब क्या, गवर्नमेंट एक्सपोर्ट वाले पे स्पेशली जो अंडर बॉन्ड है, यानी यहां लिख दो, यहां लिखो that is export under bond, export under bond और LUT, एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड और LUT। ओके, गवर्नमेंट के ये बहुत ही लाडले, यानी इंडिया का कोई भी बंदा बॉन्ड एग्जीक्यूट करके एक्सपोर्ट कर रहा है या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग एग्जीक्यूट करके एक्सपोर्ट कर रहा है, वो हमारा लाड, वो मेरा लाडला है। ओके, तो उसको हम आईटीसी के रिफंड देंगे। क्यों? क्योंकि उसने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया है तो आईटीसी के हम उसको रिफंड देंगे। मैंने ये पढ़ा है सेक्शन 16 में, आपको याद होगा तो ठीक, नहीं तो चुल्लू भर पानी लेना। सेक्शन 16 में मैंने दोनों केसेस पढ़ाई है कि आपको आईटीसी के रिफंड कब मिलते हैं। आपको आईटीसी के रिफंड तभी मिलते हैं जब आप एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड करते हो। तो स्पेशल अगर आप एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड कर रहे हो और आईटीसी की रिफंड है तो गवर्नमेंट 60 डेज भी नहीं, ओके, 7 डेज में ही आपको 90% रिफंड दे देगी। यानी 7 दिन के अंदर RFD 04 ग्रांट करेगी और डिसबर्समेंट के लिए भेज देगी, RFD 05 में डिसबर्समेंट के लिए भेज देगी 7 डेज में। तो 60 दिन नहीं, 60 नहीं, 7 दिन में ही आपको 90%, समझ लो आपका रिफंड 10 लाख का है, 10 लाख का रिफंड है और वो आईटीसी का है, <clears throat> तो नौ, नाइन लैक्स आपका पैसा ज्यादा दिन अटकाएगी नहीं। 9 लैक्स का रिफंड आपको 7 दिन के अंदर ओके प्रोविजनल ऑर्डर दे देगी, बाकी 10% रिफंड बाद में देगी, यानी 10% रिफंड ये प्रोसेस से देगी, लेकिन 90% आपको पैसा 7 दिन के अंदर दे दिया जाएगा। तू तो बेटा मेरा लाडला है, क्या बात करूं, तू तो लाडला है मेरा, ओके 7 दिन में 90% पैसा ले ले। लेकिन ये जो प्रोविजनल ऑर्डर है, अगर उस बंदे ने कोई ऑफेंस किया होगा पिछले 5 साल में और टैक्स इवेजन दो, ओके, two point five C R से ज्यादा होगा, टैक्स मतलब ऑफेंस किया होगा और टैक्स इवेजन 2.5% से ज्यादा, 2.5 करोड़ से ज्यादा होगा, तो फिर उसको नहीं मिलेगी। बाकी ये प्रोविजनल ऑर्डर मेरे लाडले को मैं 7 दिन के अंदर ही दे दूंगा, ओके ये मेरा लाडला है, 90% 7 दिन के अंदर। तो ये एक ही केस में सवाल आ सकता है, छोटा सा क्वेश्चन, प्रोविजनल ऑर्डर कब मिलती है? प्रोविजनल ऑर्डर एक ही केस में मिलती है जब आप एक्सपोर्ट अंडर बॉन्ड करते हो और आप आईटीसी के रिफंड क्लेम करते हो।
आपने जो भी आपका रिफंड है उसका 90% हम हमारे लाडले को दे देंगे। कितने दिन में देंगे? 7 दिन के अंदर देंगे। पर लाडला है, पर ये बदमाश लाडला होगा। बदमाश लाडला होगा मतलब ओके, इसने पिछले 5 साल में कोई ऑफेंस किया होगा और ऑफेंस का अमाउंट टैक्स इवेजन का 2.5 करोड़ से ज्यादा रहेगा ओके पिछले 5 साल में, तो फिर ये लाडला होगा पर बदमाश लाडला है, इसको हम प्रोविजनल नहीं देंगे, हम इसको नॉर्मल प्रोसीजर से ही रिफंड देंगे। ये समझा क्या भाई? समझा होगा तो पी टाइप करो भाई, समझ गया, ओके हमें प्रोविजनल ऑर्डर तो समझ में आ गया। समझा होगा तो पी टाइप करो नालायक हो। तो दोस्तों आपने ये कंप्लीट जनरल प्रोसीजर समझ लिया, एक फ्लो समझ लिया, ठीक है। अब हम डिस्कशन स्टार्ट करेंगे ये चैप्टर का, रिफंड चैप्टर का। डन। चलिए, तो रिफंड की कितनी केसेस है मैं आपको यहाँ पे पूरा लिस्ट बता देता हूँ, और इतनी केसेस में आप रिफंड क्लेम कर सकते हो, और उसको एक एक जहाँ जरूरत है वहां बहुत डिटेल में हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है विद पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन ये चार्ट में। अ, सबसे पहले ओके एक्सपोर्ट, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो विदाउट बॉन्ड और एलयूटी, विदाउट बॉन्ड मतलब आप आईजीएसटी दे रहे हो और आईजीएसटी जो है एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो देखो चार्ट में मैंने ऐसे अरेंज किया है कि अगर एक्सपोर्ट करते हो, गुड्स एक्सपोर्ट करते हो, सर्विस एक्सपोर्ट करते हो, तो उसके पूरा एप्लीकेशन फॉर्म क्या होगे, रिफंड की यहाँ पे जो है ओके प्रोसेस क्या होगी, with pictorial presentation step by step हम यहाँ पे ओके ये चार्ट में डिस्कस करेंगे। ओके नेक्स्ट, अ, उससे रिलेटेड रूल्स की जो प्रोसीजर है ये प्रोसीजर मैंने यहाँ पे दी है। सेकंड जहां रिफंड मिलता है वो है यहाँ पे डीम एक्सपोर्ट। देखो डीम एक्सपोर्ट के केस में भी रिफंड कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, यहाँ पे हमारा डिस्कशन होगा। उसके बाद में मर्चेंट एक्सपोर्टर, मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में आपको रिफंड कैसे मिलेंगे, वो डीम एक्सपोर्ट का ही पार्ट है। मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में रिफंड कैसे मिलेंगे उसकी भी कंप्लीट प्रोसेस हम यहाँ पे देखेंगे। नेक्स्ट बेटा यहाँ पे supply of goods to SEZ, ये अगेन एक्सपोर्ट का पार्ट है, तो एसईजेड को सप्लाई करते हो तो जीरो रेट सप्लाई मिलता है, तो उसकी क्या कंप्लीट प्रोसीजर है वो हम देखेंगे। जैसे रिफंड की प्रोसीजर में आप एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड करते हो on payment of IGST, direct export करोगे तो एसईजेड को सप्लाई करोगे तो, तो उसके भी हम यहाँ पे प्रोसीजर देखेंगे। Next zero rated supply with bond, अगर आप बॉन्ड एग्जीक्यूट करते हो, जैसे ऑप्शन 1 आपने बॉन्ड एग्जीक्यूट किया तो आपको आईटीसी के रिफंड मिलते हैं, तो ये आईटीसी के रिफंड कैसे मिलते हैं इसका complete procedure with all conditions and time limitations और एप्लीकेशन हम यहां देखेंगे। उसके बाद एक स्टेप बाय स्टेप, यानी मैंने हर रिफंड के टाइटल लिया है और उसकी पूरी कंप्लीट प्रोसेस इस चार्ट में एक्सप्लेन किया है। ओके नेक्स्ट हम बात करेंगे inverted duty structure. I repeat, inverted duty structure मतलब आउटपुट टैक्स रेट जो है is less than input tax rate, तो वो केस में रिफंड कैसा मिलेगा, इसकी कंप्लीट प्रोसीजर मैंने यहां पे ली है along with CBIC clarification and example. उसके बाद में पर्सन होल्डिंग यूआईएन, ओके ध्यान रखना, a person holding UIN, okay यानी अ, अगर आपके पास जैसे फॉरेन एम्बेसीज है, यूनाइटेड नेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस है, तो ये इंडिया से परचेस करते हैं तो रिफंड इनको कैसे मिलेगा और इनकी कंप्लीट प्रोसीजर कैसे होगी मैंने यहाँ पे दिया है। उसके बाद में टूरिस्ट, वही टूरिस्ट के केस में भी रिफंड मिलता है। तो ओके, यहाँ पे सेक्शन 15 में टूरिस्ट के केस में रिफंड कैसे मिलता है वो भी मैंने कवर कर लिया है। ओके, फिर हमने रिफंड में देखा था कैश लेजर का रिफंड, उसके बाद में सीटीपी एनआरटीपी का रिफंड, कोर्ट के ऑर्डर की वजह से refund, finalisation of provisional assessment, okay, आपने रॉन्ग पेमेंट या एक्सेस टैक्स पेमेंट, आप ये कह सकते हो कि आपने रॉन्ग पे किया या एक्सेस टैक्स पेमेंट किया तो उसका रिफंड। तो बेटा इस तरह से सारी रिफंड की सिचुएशन मैंने step by step with entire complete procedure में कवर किया। मैं आपको सच में कहूं ओके कि अगर आपने ये चार्ट पढ़ लिया तो आपका एंटायर रिफंड चैप्टर बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। तो चलिए, ये आपने एक चार्ट का व्यू लिया यहाँ पे कि ओके हम रिफंड जो है कैसे कौन कौन से केसेस में क्लेम कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप एक एक रिफंड प्रोसीजर को हम डिटेल में देखेंगे। अब आप अगर चार्ट के सेकंड पेज पे आते हो तो चार्ट के सेकंड पेज पे देखो रिफंड की अलग अलग केसेस, रिफंड की अलग अलग केसेस जो है यहाँ पे आ जाइए। यस बेटा, अगर आप ये चार्ट के सेकंड पेज पे आते हो तो रिफंड की अलग अलग केसेस, तो ये जो रिफंड की अलग अलग केसेस है यहाँ पे समझ लो। जैसे पहला एक्सपोर्ट जीरो रेटेड सप्लाई, तो सबसे पहले हम एक्सपोर्ट से रिलेटेड रिफंड देख लेते हैं। इसमें एक्सपोर्ट, उसके बाद में डीम एक्सपोर्ट कॉन्सेप्ट, उसके बाद में मर्चेंट एक्सपोर्टर, उसके बाद में यहाँ पे एसईजेड, जीरो रेट सप्लाई का कॉन्सेप्ट देखेंगे। ओके, इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर के जो रिफंड की केसेस है, हमने स्टार्टिंग में देखी कि रिफंड के अलग अलग केसेस जो है ओके कौन कौन से केसेस में रिफंड आपको मिलता है, तो ये रिफंड की केसेस जो है हम यहाँ पे देख लेंगे। चलो, तो अब सबसे पहले मैं डिस्कशन के लिए लेता हूँ यहाँ पे ओके एक्सपोर्ट। ये चार्ट आपके सामने आ गया, देखो एक्सपोर्ट, डीम एक्सपोर्ट और मर्चेंट एक्सपोर्टर। अब यहाँ पे एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग, तो ये जो प्रोसेस है एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग आपको याद होगा और आपने पढ़ा होगा। ओके, तो देखो अगर विदाउट बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग आप अगर देते हो, एक्सपोर्ट करते हो, तो वो सिचुएशन में आपको आईजीएसटी देना पड़ेगा। मैंने नीचे पूरी प्रोसीजर बताई है, आईजीएसटी देना पड़ेगा जिसमें सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहे हो या सप्लाई ऑफ सर्विसेज कर रहे हो। सप्लाई ऑफ गुड्स होगा तो वो केस में प्रोसीजर टू अप्लाई होगा। अब देखो पूरे चार्ट में मैंने दो प्रोसीजर ली है। ओके, हमारा जो फर्स्ट पेज का प्रोसीजर है इसको मैंने प्रोसीजर वन नाम दिया है। ओके, इसको मैंने प्रोसीजर वन नाम दिया है और प्रोसीजर टू जो है मैंने ये जो चार्ट दिख रहा है आपको इसको प्रोसीजर टू नाम दिया है। तो अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हो, आईजीएसटी पे कर रहे हो और गुड्स सप्लाई करते हो, तो आपको प्रोसीजर टू से जो यहाँ साइड में दिया है प्रोसीजर टू से आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, तो आपको रिफंड मिलेगा। और आप सप्लाई ऑफ सर्विस कर रहे हो तो आपको जनरल प्रोसीजर से ही आर एफ डी जीरो वन के ही प्रोसीजर से आपको जाना पड़ेगा।
उसके बाद में अगर आप आईजीएसटी का रिफंड क्लेम कर रहे हो तो मैक्सिमम टाइम लिमिट क्या है, तो आप आईजीएसटी का रिफंड क्लेम कर सकते हो 2 years from the relevant date. Okay, 2 साल का टाइम पीरियड दिया है। रिलेवेंट डेट यानी क्या, मतलब क्या, ये जो रिलेवेंट डेट होगी उसके बाद ही आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया जाएगा। अगर आपने ये रिलेवेंट डेट पढ़ी होगी तो देखो यहाँ पे वो क्या कहते हैं, okay, application of refund shall be filed within 2 years of the following date. अगर आपका गुड्स होगा और गुड्स एक्सपोर्ट हो रहा है बाय सी और एयर, याद करो आपने पढ़ा होगा, अगर गुड्स सी और एयर ओके सप्लाई हो रहा है तो वो सिचुएशन में व्हेन शिप और एयरक्राफ्ट लीव्स इंडिया, वहां से 2 साल के अंदर आप रिफंड क्लेम करोगे। पर एक बात ख्याल रखना, जब तक आपका शिप और एयरक्राफ्ट ओके इंडिया को नहीं छोड़ता है ओके तब तक आप रिफंड क्लेम फाइल नहीं करोगे। आपका रिफंड क्लेम का टाइम पीरियड एक्टिव होगा व्हेन शिप और एयरक्राफ्ट लीव्स इंडिया। लैंड के थ्रू एक्सपोर्ट किया होगा तो goods passes the custom frontiers, और पोस्ट के थ्रू एक्सपोर्ट किया होगा तो when good dispatch okay by post officer. Okay, तो पोस्टल डिपार्टमेंट ने जिस दिन गुड डिस्पैच किया तो यहां से 2 साल के अंदर आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। लेकिन अगर आपने सर्विस एक्सपोर्ट की होगी विथ आईजीएसटी, सुनो, विथ आईजीएसटी सर्विस एक्सपोर्ट किया होगा तो वो सिचुएशन में यहां पे जो है date of receipt in convertible foreign exchange और इंडियन रुपीस परमिटेड बाय आरबीआई, जब आपको पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में आ जाएगा वहां से 2 साल, और एडवांस रिसीव होगा तो फिर एडवांस से नहीं, डेट ऑफ इनवॉइस से 2 साल के अंदर आप रिफंड क्लेम कर सकते हो। उसके बाद में ये एक्सपोर्ट के सिचुएशन में doctrine of unjust enrichment applicable नहीं होगी। और दूसरा, अगर आप सप्लाई ऑफ गुड्स करते हो तो आपका एप्लीकेशन शिपिंग बिल इटसेल्फ रहेगा, प्रोसीजर 2 में आगे पढ़ा होगा, शिपिंग बिल ही आपका एप्लीकेशन माना जाएगा। लेकिन अगर आप सप्लाई ऑफ सर्विसेज करते हो तो आरएफडी 01 आपका जो है यहाँ पे जो ओके एप्लीकेशन जो जनरल प्रोसीजर से आपको फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद में अमाउंट ऑफ रिफंड, रिफंड जो होगा तो जो भी आपने, क्योंकि आपने विदाउट बॉन्ड एक्सपोर्ट किया है तो जो भी आपने आईजीएसटी दिया होगा वो आईजीएसटी का आपको यहाँ पे रिफंड मिलेगा। और डॉक्यूमेंट्स एंड कंडीशंस, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है ये भी आपको याद होगा। तो हमने ये, ये भी ओके रेगुलर सेशन में पढ़ा था कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच करना है। इसमें बस याद रखना एक छोटी सी अमेंडमेंट जो हुई थी ओके यहाँ पे कि अब वर्ड आ गया other than electricity and for electricity. अगर आपका एक्सपोर्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा तो डॉक्यूमेंट अलग हो गए और अदर देन इलेक्ट्रिसिटी होगा तो डॉक्यूमेंट्स अलग हो गए। तो ये बेटा जहां तक देखा हमने ये कि भाई अगर एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड करते हो, गुड्स करते हो, सर्विस करते हो, तो ये सिचुएशन में आपको कंप्लीट प्रोसीजर टाइम पीरियड क्या रहेगा, डॉक्यूमेंटेशंस क्या रहेंगे। चलिए अब मैं एक डायग्राम पे आता हूं और इस डायग्राम से आपको आगे का डिस्कशन कवर करने की कोशिश करता हूं। अगर आपको सेक्शन 16 ऑफ आईजीएसटी एक्ट याद होगा, जीरो रेट सप्लाई याद है कि आपको जीरो रेट सप्लाई, अगर आप एक्सपोर्ट करते हो या एसईजेड को सप्लाई करते हो गुड्स और सर्विसेज, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे जीरो रेट सप्लाई का आपको बेनिफिट मिलता है। और सेक्शन 16 में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं जीरो रेट में। ऑप्शन 1, ओके बॉन्ड अंडरटेक करो, okay undertake the bond and export the goods और सर्विसेज विदाउट आईजीएसटी। तो आप अगर ऑप्शन 1 लेते हो, ध्यान से सुनना, आप ऑप्शन 1 लेते हो तो वहां बॉन्ड एग्जीक्यूट करोगे, आउटवर्ड पे आईजीएसटी नहीं दोगे। और ऑप्शन 2 आप जो है यहां पे आउटवर्ड पे आईजीएसटी दोगे और आईजीएसटी के बाद उसका रिफंड क्लेम करोगे। तो देखो बेटा दो ऑप्शन है।
तो मैं ये जो पूरी प्रोसीजर आपको ये पढ़ा रहा हूँ वो ऑप्शन 2 की पढ़ा रहा हूँ। ओके, और अगर आपने ऑप्शन 1 लिया, अगर आपने ऑप्शन 1 लिया तो वो सिचुएशन में ऑप्शन 1 में जीरो रेट सप्लाई जो नीचे कॉन्सेप्ट दिया है, ओके याद आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, जेड आर एस लिखा हुआ है, जेड आर एस मतलब zero rated supply, okay with bond. अगर आप विथ बॉन्ड एक्सपोर्ट करते हो ऑप्शन 1 में तो क्या मैकेनिज्म होगा, तो वो हम नीचे देखेंगे। और अगर आप विदाउट बॉन्ड एक्सपोर्ट करते हो, okay without, without bond with payment of IGST होगा, तो आपकी कंप्लीट प्रोसीजर क्या होगी तो वो हम यहां पे देखेंगे। ओके, तो विदाउट बॉन्ड वाली प्रोसीजर ये जो है, विदाउट बॉन्ड वाली प्रोसीजर आपकी ओके ये कनेक्ट कर लेना, ओके यहाँ पे दी गई है। तो चलिए अब मैं थोड़ा आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहूंगा सो that आपको और क्लैरिटी आए और मजा आए ये चार्ट पढ़ने को। देखिए दोस्तों, जैसे आ, आ, समझ लो कोई ये सप्लायर है, गुड्स या सर्विस एक्सपोर्ट कर रहा है, तो इसने इनपुट खरीदा, इनपुट सर्विसेज खरीदी। अब ये इनपुट्स और इनपुट सर्विस खरीदी जिसके ऊपर आईटीसी 6 लाख रुपीस है, और कैपिटल गुड्स खरीदा जिसके ऊपर आईटीसी 2 लाख रुपीस है। नो डाउट ये जो इनपुट कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस है, ओके इसने एक्सपोर्ट के लिए यूज किया है। अगर ये आउटवर्ड सप्लाई का इनवॉइस बना रहा है, वैल्यू ऑफ सप्लाई 100 लैक्स है जिसके ऊपर आईजीएसटी जो है एट द रेट 12% कितना हुआ, 12 लैक्स। ओके, अब मैंने आईजीएसटी तो असेस कर लिया है, लेकिन अब मैं ऑप्शन क्या लेता हूं, ओके अगर मैंने ऑप्शन 1 लिया तो मैं आईजीएसटी पे नहीं करूंगा, सुनना, ओके इनवॉइस में आईजीएसटी असेस करना पड़ता है, पर मैंने ऑप्शन 1 लिया तो मैं आईजीएसटी पे नहीं करूंगा, बॉन्ड एग्जीक्यूट कर लूंगा, एक्सपोर्ट कर दूंगा। ओके, और मैं ऑप्शन 2 लेता हूं तो ऑप्शन 2 लेता हूं तो यस गवर्नमेंट को ये आईजीएसटी मैं पे करूंगा। तो अब देखो ध्यान से सुनना, सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑप्शन 2 वाला प्रोसीजर जो है क्या है बताता हूं। समझ लो आपने ऑप्शन 2 ले लिया, अगर आपने ऑप्शन 2 ले लिया तो आप जो अपना टैक्स निकालोगे, मतलब विदाउट बॉन्ड या letter of undertaking, I repeat without bond और लेटर ऑफ अंडरटेकिंग, तो आपका टोटल आईजीएसटी पेबल कितना आया, आपका टोटल आईजीएसटी पेबल यहां पे 12 लाख रुपीस आया, लेस आईटीसी, आप आईटीसी ले पाओगे। और आईटीसी क्या ले पाओगे बेटा, तो आपके जो इनपुट, इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स के आईटीसी है वो ले पाओगे। अगर आपको रूल 42 और रूल 43 ऑफ सेक्शन 17, आईटीसी चैप्टर में सेक्शन 17 1 2 3 रीड विथ, याद करो रूल 42 43, तो उसमें यह क्लियर कहा है कि अगर आपका जीरो रेट सप्लाई होगा तो जीरो रेट सप्लाई के आईटीसी आप ले सकते हो। तो इसका मतलब ओके, यहाँ, यहाँ तो जीरो रेट सप्लाई की बात ही नहीं आती, यहाँ तो मैं आईजीएसटी दे रहा हूँ, आईजीएसटी अगर मैं दे रहा हूँ और आईजीएसटी पे कर रहा हूँ, ओके, तो अगर मैं आईजीएसटी पे कर रहा हूँ तो वो सिचुएशन में मुझे 6 + 2 दोनों आईटीसी का क्रेडिट मिल जाएगा और मुझे नेट आईजीएसटी पेबल आएगा 4 lakhs. Come on, net IGST payable कितना आ रहा है मुझे, 4 लाख रुपीज आ रहा है। तो गवर्नमेंट, अब देखो यहाँ पे गवर्नमेंट क्या करेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे गवर्नमेंट आपको ओके, लॉ क्या कहता है, सेक्शन 16 ये कहता है कि अगर आप ऑप्शन 2 ले रहे हो, ओके ऑप्शन 1 या ऑप्शन 2, अगर आप ऑप्शन 2 ले रहे हो तो वो सिचुएशन में यहाँ पे जो है ओके आप पहले पे करो, आईटीसी लेके पे करो और बाद में पूरा का पूरा रिफंड क्लेम करो, मतलब आपको पूरा 12 लाख का रिफंड मिल जाएगा, बाद में मिलेगा।
ओके, मतलब आपने सारी कंडीशन फुलफिल कर दी जो यहाँ पे रूल 96, ए, रूल 96 में दी गई है और रूल 96 बी में दी गई है। अगर आप ये सारी कंडीशन फुलफिल कर देते हो तो वो केस में जहां तक देखा जाए आपको 12 लाख का रिफंड दिया जाएगा। अब आपका एक सवाल आता है और वो सवाल क्या आता है कि सर ये बताइए कि यहाँ पे मैंने अगर गवर्नमेंट को नेट 4 लाख ही दिया है आईटीसी लेके, तो फिर 12 लाख का रिफंड क्या, क्यों? तो मुझे तो 4 लाख का मिलता है। ऐसा नहीं बेटा, ओके, आईटीसी यूज करना, आप इनफ मैच्योर्ड हो, आईटीसी यूज करना is also payment. Okay, how to, आप इलेक्ट्रॉनिक लायबिलिटी रजिस्टर, आपकी लायबिलिटी कैसे कंप्लाई करते हो, credit ledger and cash ledger. तो क्रेडिट लेजर यूज करना और कैश लेजर यूज करना, ये दोनों भी टोटल पेमेंट माना जाता है। तो आपने टोटल पेमेंट कितना किया, आपने टोटल पेमेंट 8 प्लस 4, ओके, यानी 12 लैक्स कर दिया है, ऐसा माना जाता है। Utilization of electronic credit ledger is deemed to be a payment, payment of tax, okay, वो पेमेंट ऑफ टैक्स माना जाता है, इसलिए गवर्नमेंट आपको 12 लाख का रिफंड दे देगी। अगर आप थोड़ा कॉमन सेंस लगाते हो तो अगर ऑप्शन 2 आप ले रहे हो तो ऑप्शन 2 में गवर्नमेंट आईजीएसटी जो आपने 12 लैक्स असेस किया था वो 12 लैक्स पूरा आपको वापस कर रही है। इसका मतलब इनडायरेक्टली आपका जो आईटीसी है, सुनना, इनडायरेक्टली जो आपका आईटीसी है, इनपुट, इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स का, इसका भी आपको रिफंड दे रही है। क्योंकि रिफंड कितना मिला आपको, ओके, रिफंड मिला 12 लाख रुपए। अगर रिफंड 12 लाख रुपए आपको मिला आईजीएसटी का, मतलब ही उन्होंने जो 4 आपने कैश लेजर से दिए प्लस आपने क्रेडिट लेजर से 8 दिए, तो 4 प्लस 8 आपको 12 लाख का गवर्नमेंट पूरा रिफंड दे रही है। मतलब ही आपको ओके इनडायरेक्टली आईटीसी के रिफंड मिल रहे हैं। ये पॉइंट समझ में आया कि आपको? आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आया, 12 लैक्स का आपको पूरा रिफंड मिल रहा है। ओके, तो ये तो था अगर आपने ऑप्शन 2 में एक्सपोर्ट किया। सर अगर मैं ऑप्शन 1 में एक्सपोर्ट करता तो ऑप्शन 1 में एक्सपोर्ट करते आप अंडर, अ, अ, विद बॉन्ड और एन एलयूटी, तो फिर आपको ये, ये प्रोसीजर लगती और रूल 89(4 की प्रोसीजर में आपको यहाँ पे रिफंड मिलते हैं। अब रूल 89(4 की प्रोसीजर में क्या रिफंड मिलते हैं आपको? ओके, जिसको हम कहते हैं जीरो रेट सप्लाई की रिफंड। हाँ, जीएसटी में देखो दो वर्ड, जब रिफंड चैप्टर आप पढ़ोगे तो दो अलग-अलग रखना। जब मैं एक्सपोर्ट रिफंड कहूं, सुनो मेरी बात, जब मैं एक्सपोर्ट रिफंड करूं मतलब आईजीएसटी की रिफंड, और जब मैं zero rate supply under bond की रिफंड कहूं, एक minute, zero rate supply under bond की रिफंड कहूं तो 89(4 के रिफंड। अब ये 89(4 के रिफंड क्या है? 89(4 के की समझ लो आपने ऑप्शन 1 ऑप्ट किया, ऑप्शन 1 ऑप्ट किया तो वो केस में आप आउटवर्ड का टैक्स ही नहीं दे रहे हो, क्योंकि विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, तो आपको आउटवर्ड पे टैक्स ही नहीं दिया तो उसका तो रिफंड ही नहीं मिलेगा। लेकिन गवर्नमेंट कहती है इस ओके जीरो रेट बॉन्ड के अंदर, ओके आप अगर बॉन्ड के अंदर एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपको आईटीसी के रिफंड मिलेंगे। तो आईटीसी के रिफंड दो ही केस में मिलते हैं, बताओ कौन से केस में मिलते हैं? अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और आप एक्सपोर्ट कर रहे हो अंडर बॉन्ड, मेरे साथ रिपीट करो, आप एक्सपोर्ट कर रहे हो अंडर बॉन्ड तो आपको आईटीसी रिफंड मिलते हैं। और दूसरा इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर, वो नीचे देखेंगे, तो आपने बॉन्ड के अंडर में एक्सपोर्ट किया होगा तो आपको आईटीसी के रिफंड मिलेंगे। और हम आगे पढ़ेंगे कि ये केस में आपको सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विस के रिफंड मिलते हैं, कैपिटल गुड्स के नहीं मिलते हैं। कैपिटल गुड्स के आईटीसी आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो पर रिफंड नहीं मिलेंगे।
अगर आपको रिफंड कर, क्लेम करना है तो इसका एक फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला में मैक्सिमम रिफंड आपको मिलता है और वो सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विस का ही रिफंड आपको मिलता है, आपको कैपिटल गुड्स का रिफंड नहीं मिलता है, उसका क्रेडिट मिलता है जो आप कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो। तो सर ये दोनों प्रोसीजर में क्या डिफरेंस है? ओके, पहले वाले प्रोसीजर में अगर आप आईजीएसटी पे कर रहे हो यानी ऑप्शन टू ले रहे हो, तो अगर आप ऑप्शन टू ले रहे हो तो आप आईजीएसटी कैलकुलेट करोगे, आईजीएसटी क्रेडिट और कैश लेजर यूज करके पे करोगे और 12 लाख का पूरा रिफंड मिल जाएगा। आप, अगर आप ये ऑप्शन ऑप्ट कर रहे हो तो 12 लाख का पूरा रिफंड मिल जाएगा। लेकिन अगर आप बॉन्ड में एक्सपोर्ट कर रहे हो तो आपने आउटपुट पे तो टैक्स दिया ही नहीं। अगर आप बॉन्ड में एक्सपोर्ट कर रहे हो तो वो सिचुएशन में यहाँ पे आपको आउटवर्ड तो टैक्स दिया ही नहीं, लेकिन आपको आईटीसी के रिफंड मिलेंगे। आईटीसी के रिफंड, वो भी इनपुट और इनपुट सर्विस के, कैपिटल गुड्स के आईटीसी आप यूज कर सकते हो, कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, पर रिफंड नहीं मिलता है। तो सर फिर पहले केस में आपको आईटीसी का रिफंड नहीं मिलता है क्या? अगर मैंने विदाउट बॉन्ड, सुनना मेरी बात, अगर मैंने ऑप्शन टू में विदाउट बॉन्ड में एक्सपोर्ट किया तो इसमें आईटीसी के रिफंड नहीं मिलते क्या? नहीं, इसमें नहीं मिलते आईटीसी के रिफंड। आईटीसी के रिफंड सेकंड वाले सिचुएशन में मिलते हैं जहां अंडर बॉन्ड है, इसमें आईटीसी के रिफंड मिलते नहीं और लेने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट आपको अगर आईजीएसटी का रिफंड दे रही है, मैंने कॉलम में बहुत क्लियरली लिखा है आईजीएसटी पेड, ओके, अगर आपको गवर्नमेंट आईजीएसटी का पूरा 12 लाख का रिफंड दे रही है तो इनडायरेक्टली 12 लाख का रिफंड दे रही है, इनडायरेक्टली आपने जो आईटीसी यूज किया उसका भी रिफंड है, क्योंकि बारह, ट्वेल्व लैक्स कैसे है, ट्वेल्व लैक्स है, एट प्लस फोर आपको ट्वेल्व मिल गए, मतलब इनडायरेक्टली आपको यहाँ पे आईटीसी के रिफंड मिले। पर ऐसा लिखना मत आईटीसी के रिफंड, ये केस में आपको आईजीएसटी के रिफंड मिलते हैं जिसमें आईटीसी इंक्लूडेड होता है, तो आपको सेपरेट आईटी, आईटीसी के रिफंड लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये केस में आपने आईजीएसटी दिया ही नहीं, ओके, सेकंड वाले केस में आपने आईजीएसटी दिया ही नहीं, आईजीएसटी दिया नहीं तो यहां स्पेसिफिकली, यहां स्पेसिफिकली आपको जो आपने इनपुट टैक्स में जो एक्सपोर्ट में यूज किए गए इनपुट और इनपुट सर्विस के आपको रिफंड मिलते हैं। दोनों में आपको एक और डिफरेंस बताता हूं। इसमें अगर आपने थोड़ा ध्यान से देखा होगा तो ऑप्शन टू में, ऑप्शन टू में आपको ट्वेल्व लैक्स का रिफंड आ रहा है, मतलब क्या, मतलब आपको जो आईटीसी है सिक्स प्लस टू यानी एट, ओके, इसका भी रिफंड आ रहा है, मतलब इसमें कैपिटल गुड्स के भी रिफंड आ रहे हैं, क्योंकि twelve lakhs includes indirectly capital goods ITC, तो वो कैपिटल गुड्स के भी रिफंड आ रहे हैं। लेकिन वहां पे ऑप्शन वन में जो अंडर बॉन्ड और एलयूटी है तो वहां सिर्फ इनपुट और इनपुट सर्विस के रिफंड मिलते हैं। तो बेटा यस, ये ज्यादा फायदेमंद है क्योंकि इसमें जब बारह लाख का आपको रिफंड आएगा तो वो इंक्लूड्स द आईटीसी ऑफ क्या, कैपिटल गुड्स। पर सेकंड केस में अगर आप, अ, अंडर बॉन्ड एक्सपोर्ट कर रहे हो तो सिर्फ आपको आईटीसी इनपुट और इनपुट सर्विस का ही रिफंड मिलेगा। तो मैंने दोनों स्कीम एक्सप्लेन कर दी है, फिर आपको जो भी बेनिफिशियल हो वो बेनिफिट वो स्कीम आप फॉलो कर सकते हो। तो आप ये समझ गए होंगे। तो ये जो ऊपर मैंने एक्सप्लेन किया पहला सिचुएशन, ये पहला सिचुएशन ऑप्शन टू वाला है जिसमें विदाउट बॉन्ड है, एलयूटी है, और आप रिफंड जो क्लेम कर रहे हो वो रिफंड यहां पे आईजीएसटी पेड का रिफंड क्लेम कर रहे हो, ठीक है। अगर आप बॉन्ड वन ऑप्शन वन लेते हो तो ऑप्शन वन हम नीचे रूल एटी नाइन फोर में देखेंगे बाद में। चलिए अब मैं आपको लेता हूं कि अगर आप ऑप्शन 2 में एक्सपोर्ट करते हो तो आपको रूल 96 की प्रोसीजर लगती है। अब ये रूल 96 की प्रोसीजर प्रायोरिटी बी में रखना, हो सकता है एग्जाम में आए ना आए। हाँ, कुछ, अ, हमें, अ, रूल 96 में कुछ चेंजेस 2022 में हुए थे। ओके, तो ये चेंजेस जो है मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूँ। चलो, तो अब मैं, अगर आप सुनिए मेरी बात, अगर आप यहाँ पे तो, अ, ऑप्शन 2 लेते हो तो इसको प्रोसीजर 2 लगती है। ओके, ऑप्शन 2 में आप जब एक्सपोर्ट कर रहे हो तो गुड्स होगा, सप्लाई ऑफ गुड्स होगा, सुनो सप्लाई ऑफ गुड्स होगा, तो ये, ये केस में आपको इस प्रोसीजर से एक्सपोर्ट करना पड़ता है, इस प्रोसीजर से एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट करना पड़ता है जो नीचे रूल 96 में थ्योरी में दी है और यहां मैंने पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन में दिया है। चलो, तो सर अगर मैं, अ, ओके, यहाँ, अ, विदाउट बॉन्ड एक्सपोर्ट करूं तो क्या प्रोसीजर है, तो बता देता हूं। विदाउट बॉन्ड अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो जैसा ये बंदा है और ये बंदा यहाँ पे एक्सपोर्ट कर रहा है और ये बंदा एक्सपोर्ट करता है, कर रहा है विदाउट बॉन्ड, यहां लिखना है तो लिख देना विदाउट बॉन्ड एक्सपोर्ट कर रहा है। ओके, तो वो यहां पे बनाएगा टैक्स इनवॉइस, यहां लिख दो, वो बनाएगा टैक्स इनवॉइस। ओके, क्लियरेंस होगा और यहां बनाएगा टैक्स इनवॉइस। टैक्स इनवॉइस हमारा कितने का है, यही वैल्यू ले लेते हैं, 100 लैक्स का टैक्स इनवॉइस है, तो मेरी वैल्यू हुई 100 लैक्स, टैक्स इनवॉइस बना 100 लैक्स का और उसके ऊपर आईजीएसटी हुआ तो IGST at the rate 12%, तो मेरा कितना हुआ 12 लैक्स, टोटल 112 लैक्स। तो ये मेरा यहाँ पे 112 लैक्स का यहाँ पे बिल बन गया। ओके, अब क्या होगा कि ये tax invoice, okay, tax invoice बनेगा, आईजीएसटी कैलकुलेट होगा और आईजीएसटी पे भी होगा। ओके, और ये टैक्स इनवॉइस ओके जीएसटीएन पोर्टल पे जीएसटीआर 1 में, जीएसटीआर 1 में अपडेट कर दिया जाएगा। ओके, कि ये टैक्स इनवॉइस आप अपडेट कर दोगे। ओके, उसके ऊपर लिखोगे, अगर आप इनवॉइस चैप्टर पढ़ते हो तो उसके ऊपर लिखोगे export without bond, export without bond, bond with payment of IGST. Okay, और वो जीएसटीआर 1 में अपडेट कर दोगे। अब जीएसटीएन पोर्टल क्या कर देगा, जीएसटीएन पोर्टल या कस्टम पोर्टल में डेटा ट्रांसमिट कर देगा, मतलब transmit, transmission of data okay to custom portal. अब यहां पे सुनना, कस्टम पोर्टल में ये डेटा ट्रांसफर होते ही, हाँ अब एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा, यहां पे रिफंड एप्लीकेशन जो है आपकी शिपिंग बिल ही रिफंड एप्लीकेशन माना जाता है। यानी आप जब रिफंड क्लेम करोगे, किसका रिफंड क्लेम करोगे, आईजीएसटी का, तो आपकी शिपिंग बिल ही एप्लीकेशन माना जाता है। आपको यहां पे आरएफडी 01 देने की जरूरत नहीं है, your shipping bill itself treated as refund application. अब मैं आपको क्यों ये बताता हूं। जैसे ही जीएसटीएन पोर्टल आपने इनवॉइस अपलोड कर दिया, अपलोड एक्सपोर्ट इनवॉइस और आईजीएसटी पे करके, उसके बाद में जीएसटी पोर्ट अपलोड हो गया, वो कस्टम डिपार्टमेंट को ये ट्रांसमिट कर देगा। और कस्टम डिपार्टमेंट यहाँ पे जैसी ये शिप को डिपार्चर ऑर्डर मिल जाएगी, मतलब व्हेन शिप लीव्स इंडिया और डिपार्चर ऑर्डर मिल जाएगी, ओके, तो ये डिपार्चर ऑर्डर जो है वो कस्टम पोर्टल पे अपडेट कर देगा। ओके, अपडेट कर देगा डिपार्चर ऑर्डर। और ये डिपार्चर ऑर्डर होने के बाद जो कस्टम पोर्टल जीएसटीएन पोर्टल पे कंफर्मेशन दे देगा कि डिपार्चर हो गया, डिपार्चर हो गया। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, ये जो आईजीएसटी का रिफंड मिलेगा, क्या ये आईजीएसटी का रिफंड यहां पे जीएसटी डिपार्टमेंट देगा क्या? नहीं। ओके, आपको लिखना है तो लिख लेना, ये रिफंड जो देता है वो कस्टम डिपार्टमेंट देता है। तो रिफंड ऑफ आईजीएसटी, ओके, यहाँ पे क-, जैसा आपकी शिपिंग बिल एप्लीकेशन मानी जाएगी। और वेरी इंपॉर्टेंट नोट, और ये नोट आपको ऐड करना है तो कर देना, refund of, refund of IGST, IGST will be granted, will be granted by custom department, granted by custom department. ये कस्टम डिपार्टमेंट से आपको रिफंड आएगा। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो एक बार फिर से समझ लो। ओके, जब आप एक्सपोर्ट करोगे विदाउट बॉन्ड तो आप टैक्स इनवॉइस बनाओगे जिसके ऊपर वैल्यू आईजीएसटी रहेगी। ये टैक्स इनवॉइस आपके जीएसटीआर वन में अपडेट हो जाएगा। ओके, जीएसटीएन पोर्टल ये डेटा कस्टम पोर्टल पे ट्रांसफर, ट्रांसफर कर देगा। ओके, कस्टम पोर्टल पे अब एक्सपोर्ट होने के बाद, okay, departure order, sorry, departure manifest होने के बाद, डिपार्चर मैनिफेस्ट अपलोड होने के बाद कस्टम पोर्टल कंफर्मेशन दे देगा जीएसटीएन पोर्टल के कि हाँ एक्सपोर्ट हो गया। पर इसका रिफंड जो रहेगा वो आईजीएसटी के रिफंड ग्रांट करेगा। कौन ग्रांट करेगा बेटा? तो यहां पे ग्रांट करेगा कस्टम डिपार्टमेंट। तो ये, ये जो है स्पेशल प्रोसीजर है, ओके, ऑप्शन टू से रिलेटेड। आई होप आप समझे होंगे। तो चलिए, ओके, जो मैंने ये ओके यहां प्रोसीजर टू पढ़ाई, ओके, ये प्रोसीजर टू जो है वो सिर्फ एक ही केस में लगती है, बाकी सारे केस में आपको आर एफ डी जीरो वन की प्रोसीजर फॉलो करनी पड़ती है। वो एक ही केस में लगती है अगर आप एक्सपोर्ट विदाउट बॉन्ड कर रहे हो और सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहे हो। सर्विस करोगे तो ऊपर वाली प्रोसीजर लगेगी आर एफ डी जीरो वन की, सप्लाई ऑफ गुड्स कर रहे हो तो आपका एप्लीकेशन शिपिंग बिल माना जाएगा और आपको प्रोसीजर ये जो टू है वो लगेगी। आई होप यू अंडरस्टूड। और चलो अब रूल नाइंटी सिक्स जो है ये पढ़ लेते हैं। रूल नाइंटी सिक्स क्या कहता है कि आपको शिपिंग बिल, ओके, देखो आपका शिपिंग, फटाफट देखो, आपका शिपिंग बिल ही एप्लीकेशन ऑफ रिफंड माना जाएगा। तो deem to be application of refund which is deem to be file only when person in charge file a departure manifest और export report covering the number and date of shipping bill. मतलब ज-, ये जो है एप्लीकेशन आपका तो माना जाएगा और ये एप्लीकेशन एक्टिव होगा जब यहाँ पे पर्सन इन चार्ज जो है ये डिपार्चर मैनिफेस्ट फाइल कर देगा। The applicant has furnished the valid return in GSTR three B. हाँ, इसको आपका प्रॉपर वैलिड रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। If there any mismatch between the date furnish shipping bill and statement of outward supply in GSTR one. अब समझ लो, देखो क्या है, आपने जीएसटीआर वन दिया और इधर शिपिंग बिल फाइल हुआ, ओके, और कस्टम पोर्टल पे शिपिंग बिल फाइल हुआ, इधर आपने जीएसटीआर वन दिया और इसमें कोई भी मिसमैच होता है, ओके, तो आपको मिसमैच रेक्टिफाई करना पड़ेगा। ओके, तो आपको मिसमैच रेक्टिफाई करना पड़ेगा और आपका एप्लीकेशन उसी दिन माना जाएगा जिस दिन आपका मिसमैच रेक्टिफाई हुआ। ओके, वो डेट ऑफ एप्लीकेशन माना जाएगा जो आपको दो साल के अंदर देना है। Okay, applicant has undergone Aadhaar authentication in a manner provided in rule ten B. इसका भी रिफंड अगर क्लेम करना है तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन रूल टेन बी में, देखो रूल टेन बी याद करना, आधार ऑथेंटिकेशन कुछ केस में इवन दो आप रजिस्टर्ड हो, ओके, सॉरी ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो भी आपको आधार ऑथेंटिकेशन करने पड़ते हैं, उसमें ये पॉइंट है। ओके, अगर एक्सपोर्ट रिफंड होगा तो transmission of data by custom portal, by GST portal to custom portal data transmit होगा। रिफंड क्लेम आपका कौन करेगा? तो रिफंड क्लेम आपका कस्टम ऑफिसर, कस्टम ऑफिसर आपका रिफंड क्लेम ग्रांट करेगा। Okay, now refund claim shall be withheld.
अब ये जो विथहेल्ड की जो प्रोविजन है, देखो यहाँ पे क्या है, request has been received from jurisdictional commissioner of GST to withheld okay, uh, due under section 54 10 11, or proper officer custom determine that goods are exported in violation of Customs Act, or commissioner or officer is of opinion that verification, okay, verification credential of exporter including availment of ITC by the exporter is considered essential before grant of refund. चलो ये जो विथहोल्डिंग ऑफ रिफंड है इसके लिए मैं एक चार्ट यहाँ पर आपको बता रहा हूँ जिसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है और ये चार्ट आपको ड्रॉ करके इसके ऊपर चिपका देना है। ओके, अगर विथहेल्ड, विथहोल्डिंग ऑफ रिफंड, हाँ क्योंकि इसमें मैं यहाँ पे 5, 5A, 5B ये सब कुछ कवर कर रहा हूँ, तो आपको अगर ये वर्डिंग्स में नहीं समझ में आता है तो यहाँ मैं अब जो चार्ट बता रहा हूँ उसका स्क्रीनशॉट लेना, ड्रॉ करना और यहाँ चिपका देना। ओके, विथहोल्डिंग ऑफ रिफंड यानी क्या? ओके, तो देखो ये चार्ट, ओके स्क्रीनशॉट देने के लिए मैं टाइम दूंगा यहाँ पे। ओके, जो आपका रिफंड आ रहा है एक्सपोर्ट का वो कौन-कौन सी केसेस में विथहेल्ड किया जाएगा। मैं यहाँ पे ए, सी और बी, मैं जानबूझ के सी मैंने इधर लिया, ए, सी और बी। देखो ओके, यहाँ पे on request received from jurisdictional commissioner of central और state in accordance with section 54 10 और 11। सेक्शन 54 10 और 11 में अगर आपकी कोई पुरानी रिकवरी बाकी होगी तो वो रिकवरी, अ, पहले आपके रिफंड से एडजस्ट होती है। तो आपका सेंट्रल या स्टेट जुरिडिक्शनल कमिश्नर से रिक्वेस्ट आ गई कि इसका रिफंड विथहेल्ड करो और कि इसकी पुरानी रिकवरी बाकी है, या कमिश्नर इन बोर्ड और authorise officer by board on the basis of, यानी बोर्ड जो हमारा central board of indirect taxes and customs, उसमें कमिश्नर या कोई भी ऑथराइज ऑफिसर ऑफ द बोर्ड होगा। Okay, data analysis and risk parameter is of opinion that verification of credential, uh, credential including the availment of ITC of exporter is essential before grant of, before grant of, uh, यहाँ पे रिफंड, मतलब रिफंड ग्रांट करने के पहले ओके आपके वेरिफिकेशंस और उसके क्रेडेंशियल्स जो है, देखो verifications of credentials of exporter including the availment of ITC, यहाँ पे वर्डिंग चाहिए including credential including the availment of ITC, मतलब अगर बोर्ड को यहाँ पे कमिश्नर जो है ओके बोर्ड को अगर आपके क्रेडेंशियल्स वेरीफाई करने हैं ओके इंक्लूडिंग आईटीसी, और वो जरूरी है बिफोर ग्रांट ऑफ रिफंड, क्योंकि ऑफिसर को डाउट है, यानी central board of indirect tax, indirect tax and customs को डाउट है कि कुछ तो गड़बड़ है और आपके क्रेडेंशियल्स चेक करना है, आपका आईटीसी चेक करना है, तो वो रिफंड यहाँ पे विथहेल्ड कर सकता है। और तीसरा, proper officer of customs determine that goods were exported in violation of provision of this act. Okay, अगर कस्टम ऑफिसर को ऐसा लगा कि यार एक्सपोर्ट तो हो गया पर in violation of provision of this act, तो यहाँ पे proper officer of custom passes an order that goods have been exported in violation of provision of act, और उसने ऑर्डर भी दे दी कि भाई यहाँ पे in violation of provision of this act okay ये एक्सपोर्ट हुआ है, तो ये तीन केस में आपका रिफंड विथहेल्ड कर दिया जाएगा। देखो ये तीनों केसेस मैंने यहाँ पे दिए, क्वेश्चन आ सकता है, important for your exam, important for your exam. कहां कहां एक विथहेल्ड हो सकता है? पहला ओके रिक्वेस्ट आई, दूसरा यहाँ पे, अ, प्रॉपर ऑफिसर ऑफ कस्टम्स, ये मैंने उधर उधर लिया चार्ट में B, proper officer of custom determine goods are exported in violation of custom, और थ्री सी कमिश्नर और officer of opinion that verification of credentials of exporter including the availment of ITC by exporter is considered essential before grant of refund. तो ये की, तीन केसेस में आपका जो है रिफंड विथहेल्ड कर दिया जाएगा, क्वेश्चन एग्जाम में इसके ऊपर आ सकता है। और उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे अब अगर आपका विथहेल्ड कर दिया ओके रिफंड तो क्या होगा? अगर आपका रिफंड विथहेल्ड हो गया तो वो सिचुएशन में अब क्या होता है कि ये रिफंड कौन ग्रांट कर रहा था? ये रिफंड ग्रांट कर रहा था कस्टम ऑफिसर। तो कस्टम ऑफिसर अब ये केस ट्रांसमिट कर देगा ओके सेंट्रल स्टेट या यूनियन टेरिटरी जीएसटी ऑफिसर के पास। Such claim of refund withheld shall be transmitted to proper officer of CGST, IGST और यूटीजीएसटी। अब ये केस कस्टम के हाथ की नहीं रही, अब ये जीएसटी ऑफिसर की केस हो गई क्योंकि विथहेल्ड हो गया है रिफंड। तो अब ये जीएसटी ऑफिसर के पास ट्रांसमिट हो जाएगा through common portal in a system generated RFD zero one. अब देखो अगर विथहेल्ड हो गया और ये केस ट्रांसमिट हो गई किसके पास? जीएसटी ऑफिसर के पास, लेकिन इसका एप्लीकेशन हमने किसमें दिया था रिफंड का? Shipping bill. Shipping bill itself consider as application. लेकिन अब ये केस कस्टम ऑफिसर के पास रही नहीं, अब ये केस जो है जीएसटी ऑफिसर के पास चली गई। तो अब ओके इसका आरएफडी जीरो वन, अब ये केस आरएफडी जीरो वन के फॉर्म में चलेगी और इसका आरएफडी जीरो वन यहाँ पे सिस्टम खुद ही जनरेट कर देगा, तो आरएफडी जीरो वन का क्लेम जनरेट हो जाएगा और अब वो जीएसटी ऑफिसर के पास चले जाएगा। It shall be deemed to be an application of refund. अब जो आरएफडी जीरो वन ऑटो जनरेट हुआ और केस चले गई यहाँ पे जीएसटी ऑफिसर के पास, उसको अप्लीके-, अब उसको एप्लीकेशन माना जाएगा and it shall be deemed to have file on the date of transmission. और आपने एप्लीकेशन किस दिन फाइल किया माना जाएगा? जिस दिन केस ट्रांसमिट होगी। Intimation of such transmission shall be sent to exporter on common portal, और ये एक्सपोर्टर को भी बताया जाएगा। तो चलिए बेटा okay withholding of refund, okay ये आपने चार्ट बनाना है और यहां चिपका देना है, ये बनाना है और चिपका देना है। स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, डन। चलिए तो हमने ये रूल 96 देखा। उसके बाद में रिफंड टू भूटान गवर्नमेंट, वो स्पेशल प्रोसीजर है, भूटान गवर्नमेंट को अगर है तो वो केस में रिफंड मिलता है। और rule 96 not applicable, exporter has made a purchase of deem export, deem export के केस में अप्लीकेबल नहीं होगा। ओके, और यहाँ पे पेनल्टीमेट सप्लाई, मतलब आप मर्चेंट एक्सपोर्टर, मर्चेंट एक्सपोर्टर के केस में अप्लीकेबल नहीं होगा, इसकी प्रोसीजर मैं आपको आगे बताऊंगा। और अगर आपने सर्विस सप्लाई की होगी तो वो आरएफडी जीरो वन से क्लेम होगा। मैंने ये, ये सारी प्रोसीजर गुड्स की देखी। अगर आपने सर्विस सप्लाई किया होगा तो वो सिचुएशन में आपका एप्लीकेशन आरएफडी जीरो वन में जाएगा। ये तो बात हुई बेटा कि अगर यहाँ पे ये बात हुई आप ऑप्शन 2 ले रहे हो और ये ऑप्शन 2 जो आप ले रहे हो, ओके अंडर बॉन्ड, आप बॉन्ड एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हो और ये जो है आईजीएसटी पे कर रहे हो, और ये क्या प्रोसीजर आपको फॉलो करना है वो मैंने नीचे दिया है।
सर अगर मैं ऑप्शन वन ले रहा होगा तो ऑप्शन वन ले रहा होगा तो प्रोसीजर क्या है और उसका रिफंड क्या है, प्रोसीजर मैं यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये जो प्रोसीजर है ये ऑप्शन वन की है। अब मैं ऑप्शन वन ले रहे हो तो ये जो प्रोसीजर है ऑप्शन वन की है, और ये केस में आईटीसी का रिफंड रूल 89(4 में मिलता है, वो हम आगे देखेंगे। ओके, तो 96A उसको लगता है व्हेन एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज अंडर बॉन्ड। आप अगर बॉन्ड एग्जीक्यूट करके आपका आउटवर्ड सप्लाई एक्सपोर्ट कर रहे हो तो वो सिचुएशन में देखो time limit. Okay, register RP मतलब register person, and register person shall furnish a bond या letter of undertaking in prescribe form. आपको बॉन्ड देना पड़ता है, उसका फॉर्म होता है, और बॉन्ड किस लिए देना पड़ता है, बाइंडिंग टू पे टैक्स और इंटरेस्ट। ओके, टैक्स और interest at the rate 18% per annum. Okay, आपको ये बॉन्ड देना पड़ता है कि भाई मैं इसका टैक्स और इंटरेस्ट दूँगा अगर एक्सपोर्ट नहीं हुआ। यहाँ लिख देना हिंदी में, अगर एक्सपोर्ट नहीं हुआ तो ये बॉन्ड गवर्नमेंट के पास सिक्योरिटी होता है। तो आप बाइंड कर रहे हो okay to pay tax and interest within, अगर situation if goods are not exported out of India within three months, यानी आप ये एग्रीमेंट दे रहे हो कि अगर मैंने तीन महीने के अंदर और plus extension from the date of invoice export नहीं किया तो आप उसका टैक्स और इंटरेस्ट दोगे within 15 days after expiry of three months और एक्सटेंशन पीरियड। आप ऐड करना हो तो ऐड कर देना, और, और, और एक्सटेंशन पीरियड यहां पे लिख सकते हो, और एक्सटेंशन पीरियड, एक्सटेंशन पीरियड। तो आप तीन महीने में, ओके, तीन महीने में एक्सपोर्ट नहीं कर पाए तो जैसे ही तीन महीने खत्म होते हैं या एक्सटेंशन पीरियड खत्म होता है, वहां के पंद्रह दिन के अंदर आप टैक्स और इंटरेस्ट दे दोगे, ये उसका बॉन्ड होता है। और अगर आप सर्विस सप्लाई कर रहे हो, ओके, तो और payment of service not received in convertible foreign exchange और rupees permitted by RBI within one year from the date of invoice, अगर आप एक साल के अंदर पैसा नहीं ला पाए तो जैसे ही एक साल खत्म हो जाएगा पंद्रह दिन के अंदर आप जो है टैक्स और इंटरेस्ट इसका दे दोगे। तो ये अंडर बॉन्ड वाला प्रोसीजर हुआ, और आपको ये तीन महीने के अंदर एक्सपोर्ट करना जरूरी है या एक्सटेंशन पीरियड या एक साल के अंदर आपको कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज लाना जरूरी है, और उसके लिए नहीं लाए तो आपको टैक्स और इंटरेस्ट लगेगा, उसका बॉन्ड एग्जीक्यूट आपको करना है। दूसरा, transmission of export invoice to custom portal, no doubt okay, आपको जो एक्सपोर्ट इनवॉइस है जीएसटीएन पोर्टल और जीएसटी जीएसटीआर वन में वो अपलोड करना पड़ता है और वो कस्टम पोर्टल पे भी ट्रांसमिट हो जाता है। Recovery and bond LUT withdrawn if goods are not exported within specified time, ऊपर जो दिया है, the register person fails fails to pay specified amount, the, uh, the export as allowed under bond or LUT shall be withdrawn and said amount shall be recovered under section 79. मतलब क्या? मतलब अगर आपने within this time period export नहीं किया तो आपका बॉन्ड विड्रॉ कर लिया जाएगा और आपसे पैसा सेक्शन सेक्शन 79 की रिकवरी के हिसाब से पैसा आपसे रिकवर किया जाएगा जो टैक्स और इंटरेस्ट है। रिस्टोरेशन ऑफ बॉन्ड और LUT, export as withdraw, the export as withdrawn shall be restored immediately when RP pays the amount due. हाँ, अगर आपका आपने ड्यू अमाउंट पे कर दिया तो आपका बॉन्ड रिस्टोर कर दिया जाएगा। LUT in place of bond, okay, LUT may be furnished after considering the specified condition and safeguard instead of bond. Okay, यहाँ पे एक नोटिफिकेशन हमको डिटेल में नहीं जाना है। ओके, नॉर्मली कुछ केस में एलयूटी देनी पड़ती है। एलयूटी सिंपल एक लेटर ऑफ अंडरटेकिंग होता है, लेटर ऑफ अंडरटेकिंग होता है जिसको हम एलयूटी कहते हैं। ओके, तो और एक कुछ केस में बॉन्ड भी श्योरिटी होता है। अगर आप बॉन्ड एग्जीक्यूट करते हो तो आपको सिक्योरिटी और श्योरिटी देनी पड़ती है। ओके, वो कुछ केसेस में, कुछ केस में आपको एलयूटी देनी पड़ती है। Okay, same procedure in case of supply of SEZ. The provision of rule 96A1 shall apply mutatis mutandis to okay supply to SEZ. अगर आप SEZ को सप्लाई कर रहे हो तो ये प्रोसीजर आपको अप्लाई की जाएगी। ओके, तो ये था रूल 96A। अब आता हूं मैं रूल 96B में। ओके, ये सब हम एक्सपोर्ट पे सारे बेनिफिट्स क्यों दे रहे हैं? क्योंकि पैसा आप लाओ in convertible foreign exchange. Recovery of refund of unutilized ITC और IGST on export of goods where export process not realized. आपने पैसा नहीं लाया ओके कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में, तो फिर ओके ये सारा रिफंड देके क्या फायदा? हम आपको रिफंड इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आप पैसा कन्वर्टिबल फॉरेन एक्सचेंज में लाओगे। ओके, तो देखो यहाँ पे वो क्या कहता है, जस्ट मिनट, जस्ट मिनट बेटा। हम्म, और अगर आपने पैसा नहीं लिया okay within the time mention in FEMA या एक्सटेंडेड टाइम जो भी है, ओके, तो applicant shall deposit such refund amount to the extent not realized with interest within 30 days of expiry of said period. मतलब विदिन जो फेमा में टाइम दिया है उसके हिसाब से नहीं लाया तो आपको 30 दिन या एक्सटेंशन पीरियड में विथ इंटरेस्ट के साथ डिपॉजिट करना पड़ेगा। अगर आपने वो पैसा डिपॉजिट नहीं किया तो 73 74 की प्रोसीडिंग विथ इंटरेस्ट आपके अगेंस्ट में लगेगी। हाँ, अगर आरबीआई ने ओके यहाँ पे आपको राइट ऑफ कर दिया कि ठीक है लाने की जरूरत नहीं है, तो फिर फिर कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर ओके अगर आरबीआई ने आपको अलाउ कर दिया कि ठीक है पैसा मत लाओ, तो फिर आपने सेल प्रोसीड्स नहीं भी लाया तो भी चलेगा। Subsequent realization of export proceeds within the time frame of RBI where sale proceeds are realized by applicant full or part after above mention, uh, uh, after the above amount recovered, the applicant produces evidence within 3 months from the date of realization of sale proceeds. Amount so recovered shall be refunded by proper officer to the applicant to the extent of realization if realized within the such extended period by the RBI. मतलब क्या हो गया कि आपने फेमा के टाइम पीरियड में आपके पैसा नहीं लाया तो आपसे रिकवरी होगी कि नहीं पैसा वापस करो रिफंड का। फिर आप आरबीआई के पास गए, सर थोड़ा एक्सटेंशन जो है ओके आ, आप मैं 3 महीने में पैसा ला के दूंगा, आरबीआई ने आपको एक्सटेंशन दे दिया, तो अगर आप 3 महीने में पैसा लाते हो, फेमा की टाइम लिमिट तो खत्म होगी, पर उसके बाद भी आप 3 महीने में पैसा लाते हो और आरबीआई ने आपको स्पेशली परमिट किया है, तो वो सिचुएशन में बेटा, वो सिचुएशन में बेटा आपसे रिकवर किया रिफंड गवर्नमेंट आपको वापस कर देगी। ओके, तो ये था कंप्लीट प्रोसीजर। ओके, ये जो आपने देखा ओके एक्सपोर्ट वाला, एक्सपोर्ट वाला, आई होप ओके आपको समझा होगा। I have tried my best. Okay चलिए।